अब अपना अगला सब्जेक्ट स्टार्ट करते हैं, ये अपना Forest Protection. Forest Protection से पहले हम जो अपना यूनिट थ्री है उसका सिलेबस देख लेते हैं। आपके जो राजस्थान ACF के सिलेबस में यूनिट थ्री में तीन चीज़ें दी हुई हैं। एक तो ये वाला पार्ट है जो Forest Protection का है, इसके साथ उन्होंने फॉरेस्ट पैथोलॉजी और एंटोमोलॉजी को दिया हुआ है। ICAR वालों के लिए तो सिलेबस का कोई मुद्दा ही नहीं है, उन्हें तो जो भी पढ़ा दो इससे उन्हें थोड़ा डिटेल ही पढ़ना होता है। इसके साथ आपके यहाँ जो यूनिट वन है उसमें उन्होंने दिया था कि जो नर्सरी पेस्ट एंड डिजीजेस हैं उनको स्टडी करना है, और जो अपनी प्लांटेशन है उनके लिए कौन सी पेस्ट और डिजीज है उनकी स्टडी करना है। तो इन्हें क्योंकि अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये अपना जो एंटोमोलॉजी और पैथोलॉजी वाला पार्ट है इसी में कवर हो जाएँगे, क्योंकि बस इसमें इतना ही याद रखना है कि पर प्लांटेशन जो क्रॉप्स हैं उनके लिए कौन सी पैथोलॉजी है या क्या-क्या एंटोमोलॉजी इंसेक्ट लग रहा है। इसमें जैसे कि एग्जांपल यूकेलिप्टस है, प्लांटेशन क्रॉप है, तो वहाँ पर यही देखना है पैथोलॉजी में कि यूकेलिप्टस में कौन-कौन सी डिजीजेज हो रही हैं या कौन-कौन से इंसेक्ट यूकेलिप्टस पे अटैक कर रहे हैं, और वैसे ही काम नर्सरी का रहता है, तो इन्हें इन्हीं के साथ में पढ़ लिया जाता है। अब यहाँ पर एक तो देखते हैं इम्पोर्टेंस क्या है सब्जेक्ट का। इन तीनों को ही अगर टोटल मिला के बात की जाए तो ICAR वालों के लिए उनके जो ICAR के पेपर हैं, JRF के पेपर्स हैं, उनके लास्ट में उनके कुछ मैच the pair type के क्वेश्चन आते हैं। तो उनके लगभग मैच the pair में पिछले लगभग सात आठ सालों में 2010 के से लेकर 2016 तक के जो पेपर देखे हैं, उनके लास्ट में उन्होंने लगभग एक तो क्वेश्चन कंफर्म होता है पैथोलॉजी से और एक क्वेश्चन होता है एंटोमोलॉजी से, मैच the pair रहते हैं। इधर उन्होंने डिजीज लिख रखी होती है और इधर इंसेक्ट के नाम लिख रखे होते हैं। इस टाइप से एक एक क्वेश्चन आता ही है पाँच पाँच वाला, और फिर एक दो क्वेश्चन बीच में आ जाते हैं। अगर ACF यानी कि स्टेट पीएससी के लिए बात की जाए, ACF exam के लिए, तो कुछ पीएससी हैं जिन्होंने इस पे ज़्यादा हाईलाइट किया और कुछ लोगों ने इसे पूछा ही नहीं, खासकर पैथोलॉजी एंटोमोलॉजी पे क्वेश्चन ही नहीं पूछे हैं, जिसमें से अपना जो महाराष्ट्र ACF है उसके साथ भी ऐसे ही है और आसाम ACF के साथ भी। तो वो ज़्यादातर क्वेश्चन है वो इसी से पूछ लेते हैं। तो एक रफली देख लिया जाए तो लगभग अपने तीन चार क्वेश्चन मान के चलो ये पूरे पार्ट्स हैं, जिसमें अपना Forest Protection है, पैथोलॉजी और एंटोमोलॉजी तीनों को मिला करके लगभग तीन से चार क्वेश्चन आएँगे। अब ये थोड़ा डिफिकल्ट लग सकता है कि इतना बड़ा हम डिफिकल्ट पार्ट क्यों पढ़ रहे हैं तीन चार के लिए, ऐसा नहीं है, इसके थोड़े एप्लीकेशन पार्ट है और यहाँ पर हमें केवल वही चीज़ें पढ़नी है जो क्वेश्चन आते हैं। आपको जो नोट्स है वो थोड़ा बड़ा है क्योंकि काफ़ी लोगों की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो थोड़ा ज़्यादा डिटेल में चाहते हैं। अदरवाइज मेरी प्रायोरिटी हमेशा यही रहती है कि 80% क्वेश्चन कवर हो जाए, अपने 100 में से 80 कवर हो जाए, उसके हिसाब से पढ़ाना चाहिए। पर ठीक है, जो भी है जिनकी डिमांड ज़्यादा है वो उसे पढ़ सकते हैं।
अपन जो वीडियो में डिस्कस करेंगे वो वही टारगेटेड पॉइंट डिस्कस करेंगे जिन्हें हमें याद रखना जरूरी है, खासकर अपने एग्जाम के लिए। तो आगे चलते हैं इसमें। तो सबसे पहले तो अपना क्या-क्या पार्ट है आपके जो नोट्स में है, तो ये वाला तो पार्ट है पूरा, ये थोड़ा इंडेक्स थोड़ा गड़बड़ हो रखा है। ये वाला बेसिकली आपका एंटोमोलॉजी है और ये वाला पार्ट थोड़ा पैथोलॉजी है। तो इसे इंडेक्स के साथ देख लेना, अगर आपने प्रिंट निकाल रखा है तो फिर प्रिंट मैंने एडजस्ट कर लेना आपके मटेरियल के पेजेस के हिसाब से। अब यहाँ पर सबसे पहला जो पार्ट आता है इंट्रोडक्टरी, उसमें तो हम ये देखते हैं कि आखिर ये Forest Protection होता क्या है, क्योंकि पहला क्वेश्चन जो आपको अक्सर मिलता है वो यही आता है कि आखिर Forest Protection होता क्या है। दूसरा आता है कि Forest Protection के टाइप्स। तो Forest Protection यानी कि प्रोटेक्शन मतलब किसी को प्रोटेक्ट करना और फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हो, तो Forest Protection है क्या? ये एक टाइप की एक्टिविटीज है। Forest Protection एक टाइप की एक्टिविटीज है जो आपको ऐसी एजेंसीज जो आपके फॉरेस्ट को डैमेज कर रही हैं, हार्म कर रही हैं, उनको या तो फॉरेस्ट में आने से पहले ही रोक लो, यानी कि उन्हें प्रिवेंट कर लो उनके एक्टिव होने से पहले ही, या फिर वो अगर फॉरेस्ट में इंटर कर चुकी हैं, एक्टिव कर चुकी हैं, तो कैसे उन्हें मेंटेन करें जिससे कि उनका जो इम्पैक्ट है फॉरेस्ट पर वो कम से कम हो और उन्हें जल्दी से जल्दी हम एलिमिनेट कर दें। तो इस टाइप की एजेंसीज से अपने फॉरेस्ट को बचाना, उस मेथड या वो पूरा जो सिस्टम है उसको बोलते हैं हम Forest Protection. ये एजेंसीज क्या हो सकती हैं? उनमें सबसे बड़ा तो इंसान ही है। दूसरा और क्या हो सकता है? वाइल्ड एनिमल या अपने डोमेस्टिक एनिमल्स हो सकते हैं। और क्या है? इंसेक्ट पेस्ट हो सकते हैं, फंजाई यानी कि पैथोलॉजी हो सकती है, और एडवर्स वेदर की कंडीशन, कई बार जैसे ड्राउट पड़ गया, फ्लड पड़ गया, इन्हीं के जैसे ड्राउट पड़ गया तो फॉरेस्ट फायर लग जाती है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इन सबको हम यहाँ पर पढ़ेंगे Forest Protection में, जो अपनी एजेंसी है, एक एक करके हम इन्हें डिस्कस करेंगे। इसमें ये वाला पार्ट जिसे हम पढ़ेंगे फॉरेस्ट पैथो में, पैथोलॉजी में, और ये वाला पार्ट है जिसे पढ़ेंगे फॉरेस्ट एंटो में। तो ये दोनों को छोड़ करके तीन पार्ट को हम यहाँ डिस्कस कर लेंगे। अब यहाँ पर एक बात और आती है कि मेजर्स यानी कि जो एजेंसीज हैं जो आपके फॉरेस्ट को डैमेज कर रही हैं, जैसे ये कर रहा है या ये कर रहा है या ये कर रहा है, तो इसके रोकने के क्या तरीके हैं आपके पास।
तो रोकने की बात की जाए तो यहाँ पर दो टाइप के मेजर्स लिए जाते हैं। एक होता है प्रिवेंटिव और दूसरा होता है रेमेडियल। प्रिवेंटिव मतलब कोई किसी को काम करने से पहले ही प्रिवेंट करना, रोकना। जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं वो क्या करते हैं, कोई जैसे फॉरेस्ट फायर है तो ये फॉरेस्ट फायर के लगने से पहले ही फायर कैसे लग सकती है उनकी कंडीशन को एलिमिनेट कर देना, उन्हें कंडीशन को रिमूव कर देना। तो इस टाइप की एक्टिविटीज़ को रोकना, उनके होने से पहले ही रोक देना, उन्हें बोलते हैं प्रिवेंटिव। अब अगर कहीं फायर लग चुकी है तो उस फायर को रोकना, उसे ख़त्म करना, उसे बुझाना और उससे जो डैमेज हो रहा है या उसके बाद की जो स्पिल ओवर इफेक्ट है उसको कम करना, उन चीज़ों को हम बोल करेंगे रेमेडियल मेजर्स में। तो इस टाइप से Forest Protection के दो मेथड है, प्रिवेंटिव और रेमेडियल। और कोई भी एजेंसी को जब हम डिस्कस करेंगे तो उसके साथ हम जो उसके इशू होंगे उसके साथ हमेशा कि हमें क्या करना है, इस चीज़ को कैसे या इस एजेंसी को कैसे हैंडल करना है, तो उसमें ये जो प्रिवेंटिव और रेमेडियल मेजर्स हैं ये अपने लास्ट तक अपने साथ साथ चलते रहेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे पहली एजेंसी आती है जिसमें अपना आता है इंसान। अब इंसान के साथ क्या इशू है, एक तो ये करता है डिफोरेस्टेशन, मतलब फॉरेस्ट को काट देता है। डिफोरेस्टेशन में ये जो पूरा का पूरा फॉरेस्ट एरिया है, इस पूरे एरिया को साफ ही कर देता है, बिल्कुल क्लीन कर देता है। दूसरा होता है illegal felling, illicit felling. Illicit felling में ये पूरे फॉरेस्ट एरिया को नहीं काट रहा है, ये क्या कर रहा है, जंगल में जा रहा है और कुछ पेड़ों को काट करके इलीगल तरीके से लेके आ रहा है। देखो पेड़ लीगल तरीके से भी कटते हैं जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, तो वो वही कटेंगे जो उनका रोटेशन पीरियड आ गया होगा उसके हिसाब से। ये इलीगल फिलिंग का मतलब है गवर्नमेंट को पता नहीं, जिसकी वो प्रॉपर्टी है उसे पता नहीं है, कोई अवैध तरीके से कटाई करके चला गया। आपने साउथ इंडिया में चंदन तस्कर के नाम से सुना ही होगा, चंदन तस्कर, वीरप्पन का नाम सुना ही है। तो वो क्या कर रहे थे, पूरा इलीगल कटिंग कर रहे थे। इसके साथ एक इशू और है, वो है अपना फॉरेस्ट फायर का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपको क्वेश्चन कोई आएगा तो उम्मीद रहती है कि फॉरेस्ट फायर के टाइप से आ जाए। इसके साथ एक और इशू है, वो है डिफेक्टिव मैनेजमेंट। डिफेक्टिव मैनेजमेंट में क्या होता है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही सबसे बड़ा एक इशू है आज के टाइम पर। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो 70% एम्प्लॉयज़ हैं वो वहाँ केवल सैलरी के लिए वर्क कर रहा है, ना कि फॉरेस्ट को बचाने के लिए। उनकी लाइवलीहुड है, अगर उन्हें उससे बेटर कोई ऑप्शन दे दिया जाए तो 70% वहाँ से डिपार्टमेंट छोड़ के भाग जाएँगे।
इसके अलावा और क्या है जो छोटे मोटे हैं, ये तो है मेजर कॉजेस जो इंसान करता है। अदर क्या है, जैसे कि लॉपिंग है। लॉपिंग का मतलब होता है जैसे जो पेड़ खड़ा है उसकी ब्रांचें काट लेना पत्तियों के लिए और अपने जानवरों को खवा देना। एक एक करके लॉपिंग भी पढ़ेंगे। एक है रिमूवल ऑफ लीफ लिटर, ये इम्पोर्टेंट है, इसे जस्ट यहाँ डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ये बाद में डिस्कस नहीं किया जाएगा। ये जो हिमालय रीजन है जहाँ पर आपने सुना होगा कि जो मैंने यूके वो अबीज पिंड्रो जो सिल्वर फिर के जो फॉरेस्ट है उनके नीचे बताया था कि जो लीफ लिटर है वो लगभग डेढ़ डेढ़ फीट की समथिंग मोटाई का हो जाता है और वो वहाँ पर मैकेनिकल बैरियर खड़ा कर देता है। बहुत सारी जगह क्या किया जाता है कि इस टाइप का जो लीफ लिटर है उसे लोग नीचे से इकट्ठा करके घर पर ले आते हैं। वो करेंगे क्या, जलाऊ लकड़ी के काम में, मतलब जलाने के काम में कर लेते हैं, या फिर जो उनके जानवर रहते हैं तो जानवरों के नीचे डाल देते हैं, जैसे जानवरों को जो ज़मीन के ठंडक के कांटेक्ट में ना आए, मीन्स कोल्ड एरिया में इस टाइप का कर लेते हैं। तो वो लीफ लिटर काफ़ी ज़्यादा कलेक्ट करते हैं। कई बार लीफ लिटर को चारकोल बनाने के काम में भी यूज कर लेते हैं। तो अगर वो लीफ लिटर को हद से ज़्यादा रिमूव कर लेंगे तो क्या होगा, सॉइल सरफेस जो है वो ओपन हो जाएगी। और सॉइल सरफेस ओपन होने का मतलब है कि जो इरोजन हो रहा था, सॉइल से जो इरोजन हो रहा था, वो जो लीफ लिटर जो वाटर को फिल्टर कर रहा था वो नहीं कर पाएगा। तो अब वाटर जो है वो तेज़ी से ढलान से भाग के चला जाएगा नीचे। तो जो लीफ लिटर उसके लिए जो ऑब्स्टेकल क्रिएट कर रहा था वो नहीं हो पाएगा, तो अपना जो रेनफॉल वाला काफ़ी तेज़ी से चला जाएगा। इसका मतलब क्या होगा यहाँ, इसका रिजल्ट होगा सॉइल इरोजन। तो ये एक लीफ लिटर के साथ इशू है। इसके अलावा एक और है, कई बार कुछ प्लांट्स जो होते हैं उनके जो फ्रूट हैं और फ्लावर हैं वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, मतलब कॉमर्शियल वैल्यूज़ के हैं। फॉर एग्जांपल अगर पत्ती की बात की जाए तो जैसे तेंदू पत्ता एमपी में इकट्ठा किया जाता है जो बीड़ी बनाने के काम में आता है, डायोस्पायरस मेलेनोजाइलन साइंटिफिक नेम है उसका। धीरे धीरे आपको आदत पड़ जाएगी साइंटिफिक नेम की। तो वैसे ही इसके जैसे फ्लावर है, फ्रूट है, अगर इन्हें ज़्यादा कलेक्ट कर दिया जाए तो जो प्लांट है, इसका एक एग्जांपल बोल दूं, अपने ढाक या पलाश बोलते हैं जिसे, ढाक के जो फ्लावर है उन्हें होली के टाइम पे पकते हैं और उनके लोग बनाते हैं होली में जो कलर यूज करते हैं तो वो यहाँ ढाक के फ्लावर्स ही कलर यूज करते हैं। तो इस टाइप के अगर उन्हें बहुत ज़्यादा कलेक्ट कर दिया जाए तो उसकी नई जनरेशन के लिए कोई बचेगा ही नहीं, क्योंकि जितने भी जितने भी फूल जो प्रोड्यूस होने वाले थे उन्हें तो ये मेजोरिटी को ये कलेक्ट करके चले गए। अगर कोई प्लांट मेडिसिनल प्रॉपर्टी का तो आधा तो इसी टाइप से ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उसकी नई जनरेशन ये पैदा ही नहीं होने देते, पूरे का पूरा इकट्ठा करके ले आते हैं। फ्रूट के साथ भी वही है, जब कोई नई जनरेशन को फ्रूट छोड़ेंगे नहीं, सबकी सब ये बाहर कलेक्ट करके ले आए, तो कुछ ही दस पंद्रह साल बाद वो प्लांट जो है नई जनरेशन ख़त्म हो जाती है और पुरानी।
एंड ही होने वाला होता है तो इस टाइप से वो निकल जाती है। इसके अलावा इंसान और क्या कर रहा है, वो कर रहा है इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन। तो यहाँ पर जो अपने मेजर थे उनको आप एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। इनमें सबसे पहले आता है डिफॉरेस्टेशन। आपको जो क्वेश्चन आएगा वो डिफॉरेस्टेशन की डेफिनेशन पे आएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन पे इम्पोर्टेंट लिख लो। ज़्यादा सिंपल सा टॉपिक है, बहुत आसान सा टॉपिक है, बस आपको हाईलाइट पता होना चाहिए कि किस पे क्वेश्चन आते हैं, अपना काम हो जाता है। तो देखो, पेड़ काटना या जंगल को साफ कर देना डिफॉरेस्टेशन नहीं होता है। आप ऐसा तो क्लियर फिलिंग सिस्टम में भी करते हो। डिफॉरेस्टेशन का मतलब है कि आप यहाँ से क्रॉप को तो हटा दिया, लेकिन यहाँ पर आपका जो इंटेंशन है वो यही है कि क्रॉप परमानेंटली हटाई, आप यहाँ पर दोबारा से फॉरेस्ट उगाने वाले नहीं हो। तो रिमूवल ऑफ ट्री क्रॉप किससे, पीस ऑफ लैंड विदाउट, ये विदाउट को ध्यान रखना है, विदाउट इंटेंशन टू रिफॉरेस्टिंग, इसे बोलते हैं डिफॉरेस्टेशन। अगर आपने उसे रिमूव कर दिया और वापस फॉरेस्ट लगा दिया, जैसे कि अपन क्लियर फिलिंग में कर रहे हैं, क्लियर फिलिंग सिस्टम में कर रहे हैं, तो वो डिफॉरेस्टेशन की डेफिनेशन में नहीं आता है। तो आपको डेफिनेशन उम्मीद है क्लियर हो गई होगी। अब मुद्दा आता है कि आखिर डिफॉरेस्टेशन के कॉजेज क्या है, ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। तो इसके पीछे एक जो यूजुअली तो हमारे जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट हैं, जैसे कि नदी बनना है, हाईवे बनना है, रेल लाइन निकल गई, या फिर आज के पिछले बार पिछले साल का एक फेमस एग्जांपल था मुंबई में जो एरे फॉरेस्ट था, तो जो उसकी जो मेट्रो थी उसके लिए सेट बनाने के लिए इन्होंने ये एरे फॉरेस्ट को काट दिया था। इसके अलावा और डिफॉरेस्टेशन के क्या कॉजेज होते हैं, उसमें एक जो बहुत बड़ा कॉजेज है वो है हमारी फॉरेस्ट पॉलिसीज। क्योंकि हमारा जो डिपार्टमेंट है वो काफ़ी बड़ा है, तो सेंटर में जो पॉलिसीज बनती हैं वो कई बार कुछ अलग चल रहा है, स्टेट की पॉलिसीज अलग चल रही है। दूसरा, एक डिपार्टमेंट की दूसरे डिपार्टमेंट की पॉलिसी पॉलिसीज के साथ इंटरफेरेंस हो रही है। तो हमारी पॉलिसी जो है वो इतनी क्लियरिटी नहीं है, मतलब उनमें कुछ कमियां रह जाती हैं, वो थोड़ी डिफेक्टिव है। अगर वो पॉलिसी सीधी सीधी बात करेंगे तो फिर क्या है कि वो दूसरे की हिम्मत नहीं होती है। अब यहाँ पर बोला है कि हमें फॉरेस्ट को बचाना है लेकिन देश को भी डेवलप करना है, तो ऐसे केस में क्या है कहीं ना कहीं आपको ये रिवर वैली प्रोजेक्ट होते हैं, इस टाइप की जो चीज़ें चलती हैं वो कहीं ना कहीं बन जाती हैं और उसका रिजल्ट होता है फॉरेस्ट ख़त्म होना। यहाँ पर जो टेहरी डैम है उसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जैसे यहाँ पर पूरे पहाड़ी एरिया था, यहाँ पर ये क्या करेंगे कि एक डैम बना देंगे।
अब जैसे अगर यहाँ पर जैसे ये टिहरी डैम ले लो, अगर यहाँ पर इन्होंने डैम बनाया तो क्या होगा, यहाँ पर बहुत सारा फॉरेस्ट का एरिया था, कुछ थाउजेंड हेक्टर का एरिया है वो डूब में आ गया। इसके साथ साथ टिहरी सिटी भी आएगी और दूसरे गांव कस्बे वो भी आएंगे। तो एक तो फॉरेस्ट एरिया गया, दूसरे गांव वगैरह वाले डूब में आ गए। अब इन लोगों को क्या किया जाएगा, इन्हें यहाँ साइड में पूरा का पूरा कॉलोनी बसाई जाएगी। तो कॉलोनी भी किस पे बनेगी, फॉरेस्ट की ज़मीन पे। फिर जो किसान है उनको भी ज़मीन दी जाएगी, तो वो कौन सी दी जाएगी, फॉरेस्ट को साफ करके उन्हें ज़मीन दे दी जाएगी। इसके बाद इस एरिया में ट्रांसपोर्टेशन के लिए रोड बनेगा, तो पहाड़ों से फिर वो रोड के लिए जंगल कटेगा। फिर यहाँ पर इसके लिए स्टाफ के लिए कॉलोनी बनेगी। यहाँ से जब ट्रांसमिशन लाइन जाएगी इलेक्ट्रिसिटी की, तो उस लाइन के नीचे के जंगल को साफ कर दिया जाता है जिससे आग ना लगे। तो इस टाइप से जहाँ ये डैम बन गया वहाँ जंगल की वाट लगा दी। तो इस टाइप से हमारी जो पॉलिसीज है उनके साथ भी थोड़ा इशू है। अब कुछ इशू पॉलिटिकल हैं, जैसे मैंने पिछली बार बताया था, जैसे एक एग्जांपल है Chamba Mussoorie fruit belt of UP. UP government ने 1960 के टाइम पे प्लानिंग किया था कि इनका जो मसूरी है, मसूरी से लेकर के हिमाचल के चंबा तक जो शिवालिक है उसे साफ कर दिया जाए, शिवालिक माउंटेन रेंज को साफ कर दिया जाए और उस पूरे में फॉरे ये जो फ्रूट बेल्ट है वो बना दिया जाए, जिससे लोगों को रोजगार मिले। अब ये ठीक था, लेकिन उसी टाइम पे फिर सिक्सटीन की प्लानिंग थी, सेवेंटी में के टाइम पे जब चिपको मूवमेंट चला तो फिर इनकी ये प्रोग्राम धरा रह गया। अदरवाइज ये सक्सेसफुल हो जाता तो आपको आधा तो फॉरेस्ट जो आज उत्तराखंड वाले बोल देते हैं कि उनके यहाँ सत्तर परसेंट या छियासठ परसेंट एरिया में फॉरेस्ट है, वो उनका आधा इधर ही साफ हो जाता है। तो इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, लैंड डाइवर्जन, एक ये भी इशू है। और इसके साथ डिफॉरेस्टेशन के और क्या इशू है कि अगर आप कहीं भी जाओगे, किसी भी इंडिया के नक्शा पर कहीं भी उंगली रख दोगे, किसी ना किसी की ज़मीन निकल जाएगी। अगर आप उस एरिया में एंटर कर जाओगे तो वो केस ठोक देगा, कोर्ट केस में चला जाएगा, मतलब किसी की ऑनरशिप है। लेकिन फॉरेस्ट एरिया में क्या है, क्योंकि गवर्नमेंट का माल है, मुफ्त का माल समझ लेते हैं लोग, और कहीं भी जाओगे आपको ये फॉरेस्ट लैंड मिल ज़्यादा जाती है, आराम से मिल जाती है, क्योंकि इसका परसेंटेज कितना है, लगभग बाईस परसेंट टोटल एरिया, बाईस तेईस परसेंट है। तो बाईस तेईस परसेंट है, इसका मतलब है कि आप कहीं भी जाओगे, अगर आपने इंडिया के मैप पे भी कहीं थोड़ा बड़ा सा पॉइंट बना दिया तो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट एरिया में पहुंच ही जाएगा। तो क्योंकि लैंड इजीली अवेलेबल है इसलिए हाईलाइट बहुत आसानी से हो जाती है।
इसके साथ एक जो मेजर इशू है इसे भी ध्यान रखो। हम लोगों के एक दिमाग में ये मेंटेलिटी हो रखी है कि फॉरेस्ट में कुछ होता नहीं है, खाली पीली में जंगल खड़े हैं, उनमें कुछ नहीं मिलने वाला हमें। क्यों? हमारे हमने बोला कि कुछ नहीं मिलने वाला, ऐसा क्यों? क्योंकि हम हमेशा उनकी जो टेंजिबल बेनिफिट्स हैं, जो प्रोडक्टिव है, उन्हीं पे ध्यान देते हैं। उसके जो इनटेंजिबल बेनिफिट है उसको कभी ध्यान नहीं दिया कि वो ऑक्सीजन दे रहा है या हमारे जो इकोसिस्टम है उसको मेंटेन कर रहा है, रेनफॉल सिस्टम है, रन ऑफ सिस्टम है, मीन्स वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम, इन सबको मेंटेन कर रहे हैं। तो जो सिटीज़ हैं वो इस वाटर हार्वेस्टिंग पर टिकी हैं, वो चीज़ों पे ध्यान नहीं देता, वो डायरेक्ट चीज़ों पे ध्यान देते हैं। तो डायरेक्ट के हिसाब से जो हमारे एक टाइप से मेंटेलिटी डेवलप की गई कि फॉरेस्ट कुछ नहीं देते हैं, बहुत ही लो प्रोडक्टिव है। तो ये एक मेंटेलिटी बहुत ज़्यादा है और इस मेंटेलिटी का सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि जो फॉरेस्ट पॉलिसी बनाते हैं वो भी लोग कई बार मीन्स फॉरेस्ट पॉलिसी नहीं, जो अदर पॉलिसीज बनती हैं डिपार्टमेंटल लेवल पे या अदर डिपार्टमेंट है, तो वो फॉरेस्ट को ऐसे ही समझते हैं फालतू का डिपार्टमेंट है। तो इसका रिजल्ट ये होता है कि Forestry के प्रति लोगों का एक व्यू निगेटिव टाइप का व्यू है कि खाली पीली का डिपार्टमेंट है। तो यहाँ पर आज के टाइम पे जो हमारा काम चल रहा है वो यही है कि फॉरेस्ट को ये जो एक टाइप का स्टीरियोटाइप बन रखा है कि फॉरेस्ट नॉन प्रोडक्टिव या बहुत ही लो प्रोडक्टिव वाले हैं, उसको चेंज किया जाए और गवर्नमेंट को बताया जाए कि सबसे जो पैसे वाला डिपार्टमेंट है, सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्टिव डिपार्टमेंट है वो फॉरेस्ट ही है और इसे कैबिनेट के अंदर ले आना चाहिए। यही वजह है कि अभी तक ये कैबिनेट के अंदर भी नहीं है। तो इसके पीछे सबसे बड़ी जो होती है वो है इकोनॉमिक आउटलुक, तो बहुत ही एब्सेंट है एक टाइप से, या इसको ज़्यादा डेवलप नहीं किया गया और वह करप्शन वगैरह जैसे इशू आपको पता ही है। तो ये सारे कॉजेज हैं डिफॉरेस्टेशन के। अब इनको क्या किया जा सकता है, यानी कि रोका कैसे जाए? तो रोकने के लिए सबसे पहला तो यही था कि हमारी जो पॉलिसीज हैं उन्हें थोड़ा स्ट्रॉन्ग किया जाए। तो जैसे नाइनटीन नाइन्टी ये जो 1980 की जो पॉलिसी है इसने काफ़ी हद तक जो लैंड का डाइवर्जन था उसे रोक दिया, क्योंकि आपको बताया था कि जो फॉरेस्ट एरिया वो स्टेट की प्रॉपर्टी है, स्टेट के अंडर आता है। तो इस एक्ट के थ्रू क्या किया, उसे कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया है। तो अब जो स्टेट गवर्नमेंट है वो फॉरेस्ट में बदलाव कर सकते हैं, लेकिन अगर वो फॉरेस्ट जो एरिया है उसको किसी अदर पर्पज के लिए यूज करना चाहते हैं, नॉन Forestry पर्पज के लिए यूज करना चाहते हैं, तो उन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेनी होती है। तो ये इस एक्ट के अंडर आ गया। दूसरा क्या करने लगे कि इसकी एक टाइप से रेगुलर रिपोर्टिंग होने लगी। जैसे अपनी Indian state of forest report है, तो वो क्या कर रही है, हर दो साल बाद इसकी रिपोर्टिंग कर रही है कि कहाँ पर अगर ज़मीन कम हो रही है तो कैसे हुई, और वो भी किसके बेस्ड है, सैटेलाइट बेस्ड, जिससे अगर लोकल लेवल पे या नीचे लेवल पर करप्शन भी हो जाए और इन्फॉर्मेशन ना भी आए तो कोई बात नहीं, सैटेलाइट तो दिखाई देगी।
इसके साथ और क्या किया जाए कि जो फॉरेस्ट एरिया है उनका एक टाइप से नेटवर्क बना दिया जाए। कौन सा? नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, बायोस्फीयर रिजर्व है। तो इस टाइप के बनाने से नेटवर्क से क्या हुआ कि इनको हमने डिवाइड किया कोर एरिया, बफर एरिया और ट्रांजिशन जोन में, और इनमें प्रमोट किया टूरिज्म। तो जो बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम वगैरह है, इस टाइप के थ्रू हम क्या कर रहे हैं कि नेटवर्क से एक तो उन्हें प्रोटेक्शन मिल गया उन एरियाज को, दूसरा इससे हमने इकोनॉमी लिंक करना स्टार्ट कर दिया। इससे जो इकोनॉमी वाला कि फॉरेस्ट से हमें कुछ मिलता नहीं है, पूरी जो इकोनॉमिक वाला है उसको कहीं ना कहीं हमें टेम करने में, उसे ख़त्म करने में हेल्प कर रहा है। अब मान के चलो किसी एरिया में डिफॉरेस्टेशन हो गया है या हमें ज़बरदस्ती करना ही पड़ रहा है, जैसे हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है या मिनरल्स की रिक्वायरमेंट है। सपोज हम चाइना के साथ थोड़ा इशू और बढ़ता है और हम अपने देश में इंडस्ट्री को प्रमोट करते हैं, तो हमें क्या चाहिए? मिनरल्स। और मिनरल्स तो कहीं ना कहीं आपके नेचुरल रिसोर्सेज जंगलों के जंगलों के ही अंदर दबे हुए हैं। तो आपको वो मिनरल्स के लिए क्या करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं आपको जो माइनिंग है उसे प्रमोट करोगे तो फिर क्या करोगे, डिफॉरेस्टेशन हुआ, तो इस इन that case आप क्या करोगे, कंपा जैसी स्कीम को प्रमोट करोगे। दूसरा, जहाँ शिफ्टिंग कल्टीवेशन अपने यहाँ देश में अभी भी चल रहा है, तो या तो उसे improve fallow, improvised fallow system, मतलब शिफ्टिंग है उसको इम्प्रूव करो, या फिर उन्हें शिफ्टिंग वालों को तुंगिया सिस्टम में लेके आओ, या फिर आपको बताया था कि जो मणिपुर है, मणिपुर वालों ने यहाँ पर क्या किया था, पाम ऑयल, पाम ऑयल की प्लांटेशन की थी, तो उस टाइप के सिस्टम मैंने लेके आ जाऊँ। और जो Forestry में जो इलीगल फिलिंग वगैरह इस टाइप की जो एक्टिविटीज है जिससे डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, तो उनकी ज़रूरतों के लिए सोशल Forestry जैसे प्रोग्राम स्टार्ट कर दो। तो ये चीज़ें हैं जो उन्हें रोकने में या उनके रेमेडियल में हेल्प करते हैं। रेमेडियल वो चीज़ें हैं जो इन चीज़ों को लंबे टाइम तक रोक रखें। इन्हीं में दूसरा आता है शिफ्टिंग कल्टीवेशन। शिफ्टिंग का एक दूसरा नाम है स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन, या क्योंकि ये पूरे काम कुल्हाड़ी से किए जाते हैं तो इसे बोलते हैं एक्स कल्टीवेशन। ये भी पूछा जा चुका है, ये भी पूछा जा चुका है। इसमें एक्चुअली क्वेश्चन शामिल नहीं किए गए हैं इस वीडियो में, लेकिन जो आता है वो आपको बताया ही जा रहा है। बेसिकली शिफ्टिंग कल्टीवेशन हम पहले भी पढ़ चुके हैं एग्रो Forestry में। यहाँ पर वही दिखाया जा रहा है कि ये पूरा पहाड़ी पे पहले कहीं फॉरेस्ट था, इन लोगों ने आए और यहाँ पर आग लगा दी। तो जो पुरानी वेजिटेशन है जो जल गई लेकिन ख़त्म नहीं हुई, तो यहाँ पर ये डंठल से दिख रहे होंगे आपको, जो वेजिटेशन अभी भी खड़ी हुई है पुरानी वाली, लेकिन जो साफ हो गया उसमें उन्होंने एग्रीकल्चर क्रॉप लगा दी और ये अपनी झोपड़ी बना के यहाँ पर रहने लगे। तो ये क्या हुई, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। यहाँ पर ये तीन चार साल रहेंगे या पाँच छः साल रहेंगे, जैसे ही यहाँ पर इनका जो उत्पादन है, प्रोडक्शन है, वो गिर जाएगा, ये नए एरिया में ऐसे ही साफ करके वहाँ खेतीबाड़ी करना शुरू कर देंगे। तो क्योंकि कुल्हाड़ी से भी बड़े-बड़े पेड़ों को, जैसे ये पेड़ है, इन्हें कुल्हाड़ी से काटेंगे, इसलिए इन्हें बोलते हैं एक्स कल्टीवेशन। और ये जो स्लैश और बर्न है, इसका मतलब समझो। स्लैश क्या होता है, जब अपन किसी पेड़ को काटते हैं तो उससे जो पत्तियाँ हैं, ब्रांचेज हैं, जो नीचे गिर जाती हैं, जो अपना इकट्ठा सा कचरा हो जाता है, उस कचड़े को बोलते हैं स्लैश। और ये बाद में क्या करते हैं, उस कचड़े को मतलब जला देते हैं, क्योंकि एक पेड़ में जो मोटा जो लॉग निकलता है उसे तो जलाएँगे नहीं, उसको यूज कर लेते हैं अपनी झोपड़ी बनाने में या आसपास बाड़ बनाने में, तो बका की ब्रांचेज वगैरह को बर्न कर देते हैं, इसलिए इसे बोलते हैं स्लैश और बर्न। रिमेनिंग चीज़ अपन पहले पढ़ चुके हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या है, इंडिया के किस रीजन में से क्या बोलते हैं, इसके पॉजिटिव नेगेटिव इफेक्ट वगैरह देख चुके हैं, इसको कंट्रोल कैसे किया जाए शिफ्टिंग को, तो इसमें आपको वो बता चुका था कि मणिपुर का ओक प्लांटेशन वाला है, वो पाम ऑयल प्लांटेशन का है। इसके अलावा आप इन्हें थोड़ा सेटलमेंट करो, इकोनॉमी के साथ जोड़ दो, टूरिज्म से जोड़ दो, तो ये सारी चीज़ें हैं। इन्हें पहले डिस्कस करें तो इनके देखने की ज़रूरत है नहीं। इसके अलावा अपना थर्ड पॉइंट आता है, वो है माइनिंग। इस पर भी जैसे बता चुका हूँ कि देखो माइनिंग तो आपको कई बार करनी ही पड़ती है। जहाँ माइनिंग होती है उसके साथ एक बहुत बड़े इशू है, क्योंकि आपके यहाँ क्या है कि जब मिनरल्स को आप एक्सट्रैक्ट करते हो, जैसे ये तो बिल्कुल ओपन है, यहाँ पर इशू नहीं है। जब ये माइनिंग काफ़ी डीप जाती है तो यहाँ पर क्या है कि जैसे एक मैप बना दूँ, ये ज़मीन का लेवल है, आपने माइनिंग करना शुरू की यहाँ पर, तो आप माइनिंग कर रहे हो, माइनिंग इशू नहीं है, आपने तो केवल फॉरेस्ट को ही डैमेज किया इतना। लेकिन यहाँ माइनिंग जब करते हो तो यहाँ पर क्या होगा कि वाटर लेवल जो पहले यहाँ था, ये पानी यहाँ माइन में आने लगता है और फिर आप इसे निकाल देते हो। तो इसका रिजल्ट एक तो होता है कि यहाँ का जो वाटर लेवल है वो डाउन चला जाता है, और वाटर लेवल डाउन का मतलब ये यहाँ पर जो वेजिटेशन पहले काफ़ी अच्छी थी क्योंकि वाटर लेवल अच्छा था तो ये आराम से ना वाटर अवेलेबल था। अब जब वाटर लेवल डाउन चला गया तो यहाँ की जो वेजिटेशन है उसे वाटर अवेलेबल नहीं हो पाएगा। इसका रिजल्ट हुआ कि वेजिटेशन धीरे धीरे टाइम के साथ साफ हो जाएंगे, जंगल पूरे साफ हो जाएंगे। दूसरा इफेक्ट, ये जो माइनिंग जो डीप होती है, नीचे लोअर वाटर होता है हैवी मिनरल्स, लोअर वाटर में भारी टाइप के मिनरल्स होते हैं जो हमारे लिए या प्लांट की फिजियोलॉजी के लिए ठीक नहीं है। तो जब ये नीचे का डीप वाटर जब ऊपर जब पंप कर दिया जाता है तो ये हैवी मिनरल्स आ जाते हैं ऊपर वापस इकोसिस्टम में, और ये भी प्लांट को काफ़ी डैमेज पहुंचाते हैं।
थर्ड है, जब ये एरिया है, देखो एरिया में के ऊपर की जो सॉइल डेवलप हुई है, जिसमें कार्बन है, ऑर्गेनिक मैटर है, बायोटिक लाइफ है, ये कोई एक दिन का काम नहीं है, पिछले लाखों सालों का काम है, धीरे धीरे करके ही सॉइल बनती है। और आप जब माइनिंग करके एकदम एरिया को ओपन कर देते हो तो यहाँ पर फिर सक्सेशन नहीं हो पाता, भले ही कुछ बीज डाल दो। जब यहाँ पर बिल्कुल ऐसी सॉइल है जो वो सॉइल ही नहीं है, वो रॉक है, तो वहाँ पर सॉइल बनेगी, उसमें ऑर्गेनिक मैटर आएगी, मिनरल्स फॉर्मेशन होगा, ये टाइम लेती है सौ डेढ़ सौ साल। तो ये वो एरिया तो ख़त्म हो गया। तो यहाँ पर इस टाइप के डैमेज काफ़ी हैं। और इसके साथ फिर क्या होगा, जब माइनिंग एक्टिविटीज़ है तो उसके लिए फिर ट्रांसपोर्टेशन का काम है, तो वाइल्ड लाइफ डैमेज है, नॉइज वगैरह है, तो इस टाइप की चीज़ें चलती रहती हैं। अब ये है कि माइनिंग को कैसे प्रिवेंट किया जाए। तो पहला तो ये है कि देखो माइनिंग देश के लिए नेसेसरी आइटम है, क्योंकि आपकी इंडस्ट्रीज माइनिंग से ही चलेंगी। तो इन्हें रोका कैसे जाए? रोकने का एक ही है कि पहली तो इलीगल माइनिंग की ज़रूरत नहीं है, उन्हें तो बंद करो। दूसरा तरीका है कि माइनिंग के लिए सबसे पहले तो एरिया को सही तरीके से आइडेंटिफाई किया जाए, केवल उतना ही एरिया दिया जाए जितने की ज़रूरत है, और जो एरिया दिया गया उसके बराबर कंपा की प्लांटेशन की जाए या उसके डबल की की जाए। तीसरी, इंडस्ट्री पे या जो माइनर है उन पर थोड़ा स्ट्रिक्ट रूल अप्लाई किए जाए जिससे वो अवैध तरीके से अदर पेड़ों को ना काटें। क्योंकि होता क्या है कि जिसे माइनिंग का ठेका दिया जाता है वो ठेके में तो उसे इतनी ज़मीन मिली, वो बोलता है ये तो ज़मीन मिली, इसे तो ये तो वैसे उसे पूरी वर्कआउट के लिए जगह मिली थी, वो बोलता है नहीं इतने मिली, इतने में तो मैं माइनिंग खोदूंगा। पका है कि वो इतने एरिया की वेजिटेशन साफ कर देता, बोला मेरे ट्रक खड़े होंगे। तो ये सारी चीज़ हैं कि उसे जितना अलॉट किया जाता है उससे ज़्यादा को बर्बाद कर देता है, तो ये चीज़ें ना हो। और रेमेडियल का पर्पज़ यही है कि भाई क्या किया जाए, अगर ऐसी माइनिंग कहीं हो चुकी है तो क्या किया जाए। तो उसका यही है कि हम फिर रिफॉरेस्टेशन वगैरह ऐसी माइनिंग वगैरह का करेंगे, उन्हें सॉइल वगैरह बाहर से लेके आएंगे, प्लांटेशन वगैरह लगाएंगे, जिससे उन एरिया को जल्दी से रिहेबिलिटेट किया जा सके। माइनिंग के अलावा एक अपना आता है इंक्रोचमेंट का, इंसान वाला ही है, क्योंकि जंगल के जो इनके खेत हैं, जैसे कि इसका किसी का खेत है और ये जंगल से जुड़ा हुआ है, तो डिपार्टमेंट ने कई बार ध्यान नहीं दे पाता, तो ये धीरे धीरे हर बार रहता है और अपने खेत को थोड़ा बड़ा कर लेता है, और फिर अगर किसी बाहुबली की हेल्प मिल गई तो फिर थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा कर देता है। तो इस टाइप की चीज़ें चलती हैं। जंगल के एरिया को धीरे धीरे उस पर अवैध रूप से कब्जा कर लेते हैं, यानी कि इंक्रोच कर लेते हैं। अब इसके कॉजेज की बात की जाए तो कॉजेज में सबसे पहला कॉजेज है पॉलिसी का। जब भी कभी गले आने की मन हो तो पॉलिसीज को, फॉरेस्ट पॉलिसीज को गले आ दो। ऐसा क्यों? क्योंकि पॉलिसीज हमारी क्लियर नहीं है।
हमारे यहाँ एक तो एक फंडा सा बन रखा है कि भाई आप आओ जंगल की ज़मीन पर कब्जा कर लो, दस साल उस पर रह लो, दस पंद्रह साल, फिर हम आपको ट्राइबल के नाम पे, ट्राइबल राइट्स के नाम पे, गरीबी के नाम पे आपको वो आपके नाम कर दी जाएगी। अब उसमें होता क्या है कि सौ हेक्टर है जिसमें गरीबों ने पच्चीस हेक्टर पर कब्जा किया और अमीनों ने, अमीरों ने अस्सी हेक्टर पे। तो इस टाइप से फिर बाद में पट्टा सबके करा दिए जाते हैं। तो ये चीज़ें चलती हैं। ये जो है वो वही है तेलंगाना के जो पार्टी जो सत्ता में उन्हीं के लोग थे जिन्होंने कब्जा कर लिया और जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उसको तोड़ने गया उनकी प्लांटेशन तो फिर उन पर अटैक कर दिया। तो इस टाइप की जो इंक्रोचमेंट है वो चलता रहता है। तो कॉजेज आपको समझ में आ गई। अब इसको प्रिवेंटिव मेजर्स क्या है कि इस टाइप को कैसे रोका जाए। तो इसके लिए ये होता है कि यहाँ पर जब ये खेत जो था, इसका जब ये खेत था तो यहाँ पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्या लगाता है, पिलर्स लगाता है। तो इसे यहाँ पर प्रॉपरली मार्किंग करे और हर पिलर की मार्किंग होती है और ध्यान रखे उसकी कंटिन्यू इंस्पेक्शन करना होता है कि ये कहीं बढ़ तो नहीं गया। तो इस टाइप की इंस्पेक्शन वगैरह की काम कंटिन्यू करने रहते हैं। और अगर किसी ने पिलर के साथ थोड़ा बहुत छेड़खानी कर दी तो फिर भैया सीधे कोर्ट केस ठोक देते हैं उस पर। तो ये प्रिवेंटिव में है। रिमेडियल यही है कि उसे डराओ धमकाओ निकाल दो, कोर्ट केस करो। थोड़ा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी प्रेशराइज करता है, वगैरह के नोट्स वगैरह में पढ़ ही लेना, इतना कुछ ज़्यादा है नहीं। इंक्रोचमेंट के अलावा एक आता है वो है इलीगल फिलिंग, अवैध रूप से जंगल को काट देना। ये पूरा तो डिफोरेस्ट नहीं करते, लेकिन वो फॉरेस्ट में से जो वैल्यूएबल स्पीसीज है उनको निकाल लेते हैं। तो आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो हमारे फॉरेस्ट है उनका एक व्यू बना रखा है कि फॉरेस्ट तो अनप्रोडक्टिव एरिया है, मतलब इनमें तो कुछ उगता ही नहीं है, कोई मतलब की चीज़ निकलती नहीं है, खाली पीली के जंगल कटीले खड़े रखे हैं, इससे क्या फ़ायदा। तो इस टाइप का जो फॉरेस्ट में जो एक धब्बा लग रखा है ऊपर से कि ये तो खाली पीली की जगह है, इसमें कुछ नहीं होता है। तो ये जो धब्बा लग रखा वो लगा किसकी वजह से, वो लगा ये इलीगल फिलिंग की वजह से। क्योंकि जैसे आपके घर में अगर सौ कैटल है, सौ जानवर हैं, आपने वो सभी जानवर जो अच्छे दूध देते थे पाँच लीटर दस लीटर, उन सबको बाहर निकाल दिया यहाँ से, सबको बटोर के ले गए। तो यहाँ पर घर में जो पहले सपोज सत्तर थे अच्छे दूध देने वाले और तीस, तीस थे बकैती वाले, यहाँ पर वो खराब वाले सभी रह गए जो आधा लीटर या एक लीटर दूध देते हैं, मिल्क देते हैं, रिमेनिंग चलेगा। तो एक व्यू जो होता है वो वही बनेगा कि यहाँ पर जो है केवल एक भीड़ इकट्ठी कर रखी है।
तो जंगल में भी वही है कि जो ट्रीज हैं, जो वैल्यूएबल स्पीसीज हैं, उन्हें इलीगल तरीके से लोग काट ले जाते हैं। और इलीगल का कॉजेज क्या है? सबसे पहला जो कॉजेज होता है वो है डिमांड एंड सप्लाई। अगर सपोज मार्केट में कोई प्रोडक्ट है वो इजीली अवेलेबल है और चीप रेट पे अवेलेबल है, तो ऐसा कौन पागल है कि वो जंगल में जाएगा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से दुश्मनी लेगा, फिर काटेगा, फिर लेके आएगा, और इसके बाद भी जितने की ढोल नहीं है उससे ज़्यादा के मजीरे फूट जाए। मीन्स इतनी मेहनत के बाद उसकी लकड़ी उतने में ना बिचे जो मार्केट प्राइस है उससे सस्ता चला जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके साथ फिर वही है कि प्रिवेंटिव क्या किया जाए। प्रिवेंटिव का एक तो सबसे सही तरीका ये है कि कंटिन्यू इंस्पेक्शन वगैरह करते हैं, फॉरेस्ट एरिया में ध्यान देते हैं, और ये इस टाइप के जो बाहर के लोग हैं उन पे थोड़ा कंट्रोल करें। और एक है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का ही इसमें सबसे बड़ा रोल है। तो यहाँ ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी बहुत बड़ा इशू है। खासकर इसमें क्या होता है कि जो बीट है वो बीट गार्ड यानी कि फॉरेस्ट गार्ड के अंडर रहती है और पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो फॉरेस्ट गार्ड के ऊपर पटक दी है। जबकि जो ऊपर रेंजर या ACF है, इवन डीएफओ तक इन्वॉल्व होते हैं इसमें, तो वो क्या कर देते हैं कि जैसे फॉरेस्ट गार्ड से बोला कि सूचना मिली है कि जंगल जैसे ये है इसके दो रास्ते हैं, तो उन्होंने बोल दिया कि सूचना मिली है कि इस गेट से कोई ट्रक निकल रहा है लकड़ी का भरा, फॉरेस्ट गार्ड को मूव करवा दिया यहाँ पर, और फिर इन्होंने जो ट्रक भरवाया था उसे इस रोड से निकलवा दिया। अब इसकी मजबूरी है यहाँ पर, क्योंकि जब ऊपर से कमांड आया तो उसे जाना ही पड़ेगा, और यहाँ से दूसरे से निकलवा दिया। अब क्योंकि कंपार्टमेंट जो था इसी की बीट से कटा था, तो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसी पे है। वो तो ऊपर से डराएंगे धमकाएंगे, अरे तुम्हारी बीट से फॉरेस्ट कट गया। तो इस टाइप से ये जो ट्रांसपेरेंसी है फॉरेस्ट में करप्शन है, जैसे मैंने बोला कि सत्तर परसेंट लोग जो हैं वो फॉरेस्ट में केवल सैलरी के लिए और करप्शन के लिए ही है, वही दिक्कत है। रेमेडियल मेजर्स क्या है, इसका सबसे अच्छा तरीका है फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन। अपने फॉरेस्ट से जो भी निकाल रहे हो उसको सर्टिफाइड करो, तो इलीगल मार्केट के जो सिस्टम है, इकोनॉमिक सिस्टम है, अगर उससे आप इलीगल को हटा दोगे, एक दिन में नहीं होगा, धीरे धीरे होगा, लेकिन जैसे ही वो एक बार सिस्टम से निकल गया तो फिर आप भले ही पेड़ काट लो। जैसे कि आपने सुना होगा ब्लैक डायमंड है, डायमंड जो है इंटरनेशनल लेवल पे, तो जो रेड डायमंड है उसको मार्केट से बाहर करने के लिए इन्होंने इसी टाइप के एक ऑर्गेनाइजेशन खड़ा कर रखा है। वैसे ही है किम्बरले, आपने कभी सुना होगा, किम्बरले एक प्रोग्राम चलता है, किम्बरले ऑर्गेनाइजेशन कुछ है।
किम्बरली सर्टिफिकेशन समथिंग। तो उनका पर्पज़ ये है कि जो रेड डायमंड या ब्लड डायमंड जो बोलते हैं, यानी कि जो खून खराबा वाले जो डायमंड है, जहाँ पर अवैध तरीके से डायमंड निकाले जा रहे हैं अफ्रीका में, उनको मार्केट में एंटर करने से रोक दिया जाए। तो उसी टाइप का ये फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन है कि जो इलीगल तरीके से जो वुड काट के ली जा रही है तो उसे मार्केट से हटा दिया जाए। तो अगर वो मार्केट में नहीं आएगा, मार्केट में जब आप इलीगल वाली चीज़ों को बेच ही नहीं सकते तो काट के क्या करोगे। तो इस टाइप से हम इलीगल फिलिंग को रोकने का काम कर रहे हैं। अब आता है फॉरेस्ट फायर। अपने अभी तक का जो टॉपिक पढ़ा उसमें सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट फॉरेस्ट फायर, और एक और आएगा ग्रेजिंग वाला पार्ट। तो सबसे पहले तो ये पूछा जाता है कि फॉरेस्ट फायर के कॉजेज के क्या है, मीन्स कौन कौन से कॉजेज हैं फॉरेस्ट फायर के। तो पहला तो है नेचुरल कॉजेज। यूजुअली जो हमारी फॉरेस्ट फायर होती है वो लगभग चार पाँच परसेंट नेचुरल कॉजेज से होती है। नेचुरल जैसे कहीं लाइट गिर गिर गई, लाइट जहाँ नीचे गिर गई तो वहाँ आग लग गई। दूसरा क्या हो सकता है, जैसे बम्बू है, गर्मियाँ पड़ रही हैं तो बम्बू है, बम्बू आपस में रगड़ गया। पहले उसकी पत्तियाँ बिल्कुल सफ़ेद सी होती हैं, सूखी रही होती हैं, जैसी रगड़ा आग पकड़ ली, आग लग गई। तो इस टाइप से इनकी ड्राई बम्बू की आपस में रगड़ने से लाइटिंग है, इस टाइप की आग लग जाती। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये चार पाँच परसेंट ये नेचुरल कॉजेज से होती है। अगर मेजर बात की जाए तो मेनली जो कॉजेज है वो लगभग 95% जो है वो है मैन की केयरलेसनेस से, या इसे बोलते हैं हम एक्सीडेंटल। एक्सीडेंटल कैसे? यहाँ आदमी जानबूझ के नहीं करता, जैसे कि जंगल में जो जानवर को चरा रहा है उसने चिलम जलाई, बीड़ी बीड़ी पी और बीड़ी का जो लास्ट वाला पार्ट होता है उसे फेंक दिया ऐसे ही। अब उसने तो फेंक दिया, पता पड़ा वहाँ पर जो ग्रासेस थी सूखी पड़ी थी या दाब जो बोलते हैं वो ग्रो हो रखा था वहाँ, और उसमें आग पकड़ ली और वो वो तो घर आ गया। बाद में पता पड़ा कि दूसरे दिन वो रात रात में वो जंगल जल गया। तो इस टाइप के जो एक्सीडेंटल है वो काफ़ी ज़्यादा वजह से आती है। इनमें और भी चीज़ें होती हैं, आजकल तो नहीं है, लेकिन अगर आप कभी जाओगे तो पहले के ज़माने में जो ट्रेन थी वो चलती थी कोयले से, और क्योंकि ट्रेन तो जंगल से निकलेंगी निकलेंगे, और जो ट्रेनें कोयले से चलती थी वो जब भी चलेंगी कोयला कहीं ना कहीं जो जलता हुआ कोयला है वो इधर उधर बिखर ही जाता था, तो उससे भी बहुत आग लगती थी। बाद में उन्होंने एक मैकेनिज्म अपनाया कि ये जो ट्रेन की पटरी है उसके दोनों साइड में वो ट्रेंच बना देते थे, मतलब पैरेलल ट्रेंच चलती थी। तो इससे क्या होता था कि अगर इस पटरी से कोयला अगर ढरक के गया भी तो ये ट्रेंच तक ही जाएगा। तो अगर यहाँ पर कहीं आग पकड़ी अगर ग्रास वगैरह ने, तो इस ट्रेंच से इधर पार नहीं कर पाएगी। इस टाइप से जो फायर है उसे रोका जा सकेगा। हालांकि ये बात अलग है कि ये जो छोटे-छोटे एनिमल्स हैं उनके लिए एक टाइप से ये जो ट्रेन की पटरियाँ हैं वो बैरियर बना देती थी।
और कुछ हैं मैन की डिलिबरेटली, जहाँ आदमी जानबूझ के लगा देता है। इसका एक एग्जाम्पल है, जंगल में क्या होते हैं कि जो जंगली जानवर हैं वो ख़त्म हो जाते हैं तो उनकी हड्डियाँ बची रहती हैं, खासकर ग्रासलैंड वाले एरिया में। उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आसाम वगैरह है। तो जैसे गेंडा है ख़त्म हो गया तो उसकी मांस वगैरह तो खा लिए जानवरों ने, लेकिन वो हड्डियाँ वहीं बची रहेंगी। तो क्योंकि हड्डियों में होता है फास्फोरस, तो हमारे जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है उसमें काफ़ी यूज़ होता है। तो इसका एक इलीगल मार्केट है। ये लोग क्या करते हैं, जो ग्रामीण वाले हैं वो रात में जाएंगे और वो घास वाले मैदान में लगा देंगे आग, क्योंकि घास बड़ी बड़ी है तो उन्हें कहाँ तक ढूंढेंगे वो, तो आग लगा देंगे। तो आग लगाने से क्या होगा, पूरी घास चल जाएगी और जहाँ जहाँ हड्डियाँ होंगी वो लंबे से ही दिख रही होंगी। तो रात में शाम की टाइम लगा दी, सुबह जा कर के वो हड्डियाँ बटोर ले आए। तो इस टाइप से आदमी जानबूझ के लगा देता है। दूसरा डिलिबरेटली में बात की जाए तो आसाम का ही एग्जाम्पल है। आसाम में जो घास है, यानी कि अपनी जो ग्रासेस होती है, तो ग्रासेस की एक टाइम है, अगर पुरानी ग्रास लगी हुई है तो उसमें नई पत्तियां नहीं आती हैं। तो ये क्या करते हैं कि आसाम में जो काजीरंगा नेशनल पार्क वाले हैं, तो गेंड़ा है, गेंड़ा को घास चाहिए, तो ये देख लेते हैं कि हाँ अब ग्रासेस जो है वो ज़्यादातर मैच्योर है, पक चुकी है, अब उसमें ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं होगी। तो ये उसमें क्या करते हैं, आग लगा देते हैं। आग लगाने से क्या होगा कि पुरानी वेजिटेशन जो है वो पूरी ख़त्म हो जाएगी और इसके बाद उससे दस पंद्रह दिन बाद नई पत्तियां निकलेंगी। नई पत्तियां निकलेगी, नया जो फ्लश होगा वो ज़्यादा न्यूट्रियस होगा, न्यूट्रिशियस होगा किसके लिए, गेंड़ाओं के लिए। तो फिर इस टाइप से गेंड़ों के लिए वो, राइनोसेरोस के लिए वो फूड का प्रोडक्शन प्रमोट कर देते हैं। तो ये भी एक डिलिबरेटली की है। अब कई बार डिलिबरेटली की जाती है, जैसे वो स्लैश बर्न कल्टीवेशन में, और वो कई बार डिलिबरेटली की लेकिन वो एक्सीडेंटल हो जाती है। अब यहाँ फायर पे जो अपना क्वेश्चन आता है वो आता है इसके क्लासिफिकेशन पे। तो एक तो क्लासिफिकेशन है कि इसकी कॉजल एजेंसी क्या है, तो वो या तो नेचुरल है या एक्सीडेंटल है या फिर डिलिबरेटली है। दूसरा जो क्लासिफिकेशन है वो है इसकी प्लेस पे, किस प्लेस पे ये आग लगी हुई है। जैसे एक है ग्राउंड फायर, जहां जो आग लगी है वो जमीन पे लगी है। दूसरी इसी में है सरफेस फायर। अब ग्राउंड और सरफेस में इतना ही फर्क है कि ग्राउंड में हल्का हल्का धुआं हो सकता है, शायद धुआं भी नहीं हो, लेकिन यहाँ आपको आग नहीं दिखेगी, बस धुआं धुआं सा दिख जाएगा, हल्का हल्का सा जलता रहेगा, लेकिन यहाँ आपको आग नहीं दिखेगी।
दूसरा जो सरफेस है उसमें आपको यहाँ आग मिल जाएगी आराम से, और ये सरफेस के क्लम्बर वगैरह ये छोटी मोटी वेजिटेशन है इस पूरे को जला देती है। अब क्या होता है कि जंगल में कई बार क्या है कि क्लिम्बर्स जो होते हैं वो जो नीचे से ऊपर जा रहे होते हैं पेड़ों के ऊपर, ये जल करके ऊपर लेके जाते हैं और पेड़ों के क्राउन तक पहुँच जाते हैं। और क्राउन तो एक टाइप से बहुत हल्के होते हैं, तो क्राउन तक एक बार अगर आग पहुँच गई तो फिर तो वो भगवान ही मालिक है। तो ये है अपनी क्राउन फायर। और कॉनिफर्स, जो कॉनिफर्स हैं उनमें अक्सर क्राउन फायर लग जाती है, खासकर जो चीर पाइन है उत्तराखंड में आपने सुना होगा अक्सर जो फायर लग जाती है वो क्राउन फायर होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो चीर पाइन है उनमें होता है रेजिन। रेजिन तो एक टाइप से पेट्रोल समझ लो, तो ये तो वैसे जंगल हैं जो पेट्रोल की बोतल खुद लेके खड़े हैं, तो थोड़ी आग लगी इनने काम अपना कर दिया। तो यहाँ तीन टाइप की फायर पढ़ना है आपको, ग्राउंड फायर, सरफेस फायर और क्राउन फायर। इन तीनों के बीच का जो डिफरेंस है वो नोट्स में काफ़ी अच्छी तरह से लिखा है, उसे एक बार पढ़ें समझें, इसके बाद फिर है क्वेश्चन कर लेंगे इससे। यहाँ पर आता है इम्पोर्टेंस ऑफ फायर कि फायर जो है वो देखो जंगल को तो साफ कर देती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसकी कोई पॉजिटिव ना हो, बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव वाली भी चीज़ें हैं उसके साथ। जैसे कि आपको जब वो जलाता है तो नेगेटिव वाले तो पॉजिटिव वाले तो बैक्टीरिया का है, लेकिन वो बहुत सारी जो डिजीज है, पेस्ट है जो आपके लिए हार्मफुल थे उन सबको भी जला देती है। दूसरा क्या है, जैसे कि वीड वगैरह अगर किसी एरिया में वीड ग्रासेस वगैरह बहुत ज़्यादा है, कंपटीशन से वो कोई नई वेजिटेशन ग्रो नहीं करने देते, तो आप वहाँ जंगल लगा दोगे, सॉरी आग लगा दोगे, तो इस टाइप से जो सीड जर्मिनेशन है उसके लिए एक टाइप से फेवरेबल एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया, क्योंकि पुरानी ग्रासेस वगैरह को आपने साफ कर दिया और वहाँ से उल्टा फर्टिलाइजर मीन्स जो एस है, जो बीच में बाद में राख बची है, वो एक टाइप से फर्टिलाइजर का काम करेगी। इस टाइप से सीड का जर्मिनेशन प्रमोट हो जाएगा। इसके साथ साइट कंडीशन भी इम्प्रूव होगी क्योंकि एक टाइप से फर्टिलाइजर वहाँ मिल रहा है। वीड कंपटीशन की बात हो गई कि रिड्यूस कर दोगी। और साल के फॉरेस्ट में इसे एज ए टूल यूज किया जाता है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि फॉरेस्ट में जो ग्रास, ये जो फायर है वो एज ए टूल भी यूज किया जा रहा है। एक यहाँ पर एक्स्ट्रा ज्ञान दे दूं तो जो अपने सवाना है या जो ग्रासलैंड है वो ग्रासलैंड ही क्यों है, वो कभी फॉरेस्ट क्यों नहीं बन पाए, तो उसके पीछे भी एक रीजन यही है, ये फॉरेस्ट फायर। जो ग्रासेस हैं वो ट्री को कंपटीशन देती हैं, लेकिन ट्री उनसे बहुत इफेक्टिव है, ग्रासेस उनसे कंपटीशन में नहीं, मतलब ट्री नहीं जीत सकते। लेकिन फॉरेस्ट फायर ऐसा है जो ग्रासेस को ट्री के साथ कंपटीशन में रोल प्ले कर देता है। ट्री उसकी वजह से जो यंग जनरेशन है, जब कोई एक पेड़ बहुत सारे सीड प्रोड्यूस करता है तो उसकी यंग जनरेशन है वो हर साल एक ग्रासेस में जब आग लगती है तो वो जनरेशन खत्म हो जाती है, जबकि ग्रासेस की जो नीचे रूट्स होती हैं इनका कुछ होता नहीं है। तो इस टाइप से ग्रासेस ही बड़े पेड़ों को एक कंपटीशन प्रमोट करती है, वहाँ प्रोवाइड करवा देती है।
तो फॉरेस्ट फायर के इम्पोर्टेंस के बाद यहाँ पर इनको कैसे प्रिवेंट किया जाए, मेन मुद्दा तो अपना फॉरेस्ट को प्रिवेंट करने का है कि फायर लगे, खासकर अपने यहाँ जब गर्मियों में फायर लगती है तो उससे पहले ही फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तैयारी में लग जाता है। तो उसके लिए यहाँ पर आते हैं फायर लाइन का कॉन्सेप्ट, फायर लाइन या फायर ब्रेक। तो ये क्या करते हैं कि जैसे जंगल है, जंगल में एक फिक्स मोटाई का ले लेते हैं एरिया और पूरे एरिया को बिल्कुल ग्रासेस वगैरह साफ कर देते हैं, जिससे अगर इधर से आग लग के आ रही है तो जैसे ही इसमें पहुंचेंगे तो ये इधर हीट शिफ्ट नहीं कर पाएगी। क्यों? क्योंकि आग लगने के लिए तीन चीज़ें रिक्वायर हैं। पहला तो चाहिए फ्यूल, दूसरा क्या चाहिए ऑक्सीजन, और तीसरा चाहिए हीट। ये तीन चीज़ों के बरा इन तीन चीज़ों में से अगर कोई भी एक एब्सेंट हुआ आग नहीं लगेगी। आपने देखा होगा कि घरों में जब आग लग जाती तो एक सिलेंडर होता है गैस का, जिसमें क्या होती है कार्बन डाइऑक्साइड, तो सिलेंडर से आग बुझाते हैं। तो वो सिलेंडर क्या करता है, ऑक्सीजन को वहाँ कम कर देता है तो आग बुझ जाएगी। या फिर अपन आग बुझाने के लिए क्या करते हैं, पानी डाल देते हैं, तो पानी क्या करता है, हीट को कम कर देता है। या फिर आप फ्यूल को रिमूव करो। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट वही है कि आप यहाँ पर क्या करोगे, एक बेल्ट ऐसी बना दोगे जिसमें कुछ चलने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आप क्या करोगे कि अगर इधर से आग लगी है तो यहाँ पर फ्यूल नहीं मिलेगा। ये पट्टी थोड़ी छोटी है, अदरवाइज यहाँ पर थोड़ी बड़ी बनानी होती है क्योंकि यहाँ क्राउन फायर से ऐसे तो कवर हो जाएगा। तो इस पट्टी के थ्रू यानी कि फायर के थ्रू हम इसे रोक लेते हैं। तो एक, एक तो ये तरीका है। दूसरा क्या है, फायर लाइन के अलावा इस रीजन में हम कुछ एवरग्रीन पेड़ों को लगा दें। एवरग्रीन पेड़ मतलब जो हमेशा हरे रहें। तो इस टाइप से क्या है कि हरे रहने वाले पेड़ों में आग थोड़ी कम लगती है, जबकि अपने यहाँ जो एम पी है सेंट्रल इंडिया के जो प्लांट्स हैं ये गर्मियों में सब सूख जाते हैं और बहुत मस्त तरीके से आग लगाते हैं। इसके अलावा और क्या कर सकते हैं, एक है तरीका है वॉच टावर को। देखो जंगल में आग तो लगा गया कोई भी, कोई भी बीड़ी पी, पीते हुए जो जानवर चरा रहा था बीड़ी पीते हुए फेंक के चला गया, आग लगा दी। तो अब आग जैसी लगे, जैसी ही पता पड़े उसी टाइम पर कंट्रोल कर लिया जाए तो ज़्यादा आसान जाता है। तो यहाँ पर जगह जगह फिर वॉच टावर लगाए जाते हैं, वो ध्यान देते हैं कि आसमान में कहीं धुआं है, धुआं उठा तो सभी ने बोल दिया हल्ला चलो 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 और बुझा देते हैं। इसके अलावा एक तरीका और है, वो है कंट्रोल बर्निंग। कंट्रोल बर्निंग का मतलब क्या है कि जैसे आपके पास ये बड़ा एरिया है, आपने सपोज फायर इधर से आ सकती है, आपने इस एरिया को पहले तो सेपरेट किया और इस इसमें पहले ही आग लगा दी और आग लगा के इस बड़े से एरिया को कंट्रोल तरीके से साफ कर दिया। इसे क्या बोलेंगे, कंट्रोल बर्निंग। अब आपने एक बार यहाँ कर दिया, एक कहीं और कर दिया, तो इस एरिया में लगभग आग इधर से इधर मूव करना पॉसिबल ही नहीं है।
अब ये तो रहा है प्रिवेंटिव। अब मान लो अगर आग लग ही चुकी है तब क्या करोगे? तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है। फिर अपने पास वही तीन चीज़ें होती हैं। तीन चीज़ें क्या? एक है फ्यूल वुड, फ्यूल, दूसरा ऑक्सीजन और तीसरा है हीट। इन तीनों में से कोई ना कोई चीज़ को एब्सेंट करना पड़ेगा। तो उसका एक तो तरीका यही है जो सिंपल सा आपने देखा होगा, अपन हीट को एलिमिनेट करने के लिए क्या कर देते हैं, जंगल में कहीं ना कहीं पानी के सोर्स होते हैं, वहाँ पर एक ऐसी जिसे बोलते हैं बम्बी बकेट, इस बकेट में हेलीकॉप्टर से लेके आते हैं और पानी छिड़क देते हैं। तो इसमें अपन क्या कर रहे हैं, हीट को कम कर रहे हैं। दूसरा क्या है कि एक्चुअली हीट के मिलने से ही प्लांट में आग जल्दी से पकड़ लेते हैं। तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है, यहाँ पर जैसे कुछ केमिकल्स हैं, जैसे कि उसमें आता है बेंटोनाइट है, कैल्शियम एल्जिनेट है, इस टाइप के जो केमिकल्स हैं उनका स्प्रे कर देते हैं। तो जब ये स्प्रे उनकी पत्तियों की लीफ पे होगा तो ये उन्हें आसानी से हीटअप नहीं होने देता है, यानी कि हीट को रोकता है, रिटार्ड करता है। तो इसकी वजह से भी फायर जो है वो रुक जाती है। तीसरा एक जो काम है वो है काउंटर फायर। ये जो काउंटर फायर है ये क्या होती है, जैसे कि आपको इस पिक्चर पर ना जाए, इधर से आपके यहाँ आग आ रही है तो आप कुछ लंबी जगह पकड़ाएंगे थोड़ा, जहाँ पर फायर अगले तीन चार घंटे बाद पहुंचेगी। आप वहाँ पर एक बड़ी सी पट्टी बनाएंगे जिसे साफ कर देंगे। क्या कर देंगे, साफ। या उस केस में जब फायर बहुत बढ़ चुकी है उसको कंट्रोल करना आसानी से पॉसिबल नहीं है, तो इस टाइप से ये साफ कर देते हैं, इसे बोलते हैं फायर लाइन। अब इसके बाद ये क्या करेंगे, इस साइड से आग लगाना शुरू कर देते हैं। इसमें आग इधर से चल रही, ये इधर से लगाना शुरू कर देते हैं, जिससे क्योंकि ये कम होगी तो धीरे धीरे करके इस एरिया को इधर से जलाना शुरू कर देंगे, तो ये फायर जो है वो काफ़ी लंबे पहले ही ख़त्म हो जाएगी। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि जब फायर एक बार क्राउन में लग गई तो वो फिर एक टाइप से चदरा की तरह उड़ते हैं, आग जो है, हीट जो है वो जंप कर जाती है, तो छोटी मोटी फायर लाइन को तो वो वैसी क्रॉस कर जाती है। तो काउंटर फायर हमें काफ़ी हेल्प करती है उसे, खासकर बड़े फॉरेस्ट में ये जो काफ़ी अच्छी खासी उनकी जो कैनोपी है उन्हें कंट्रोल करने में। अब फायर के बाद अपना एक आता है लॉपिंग। लॉपिंग का मतलब होता है जैसे कि ये किसान है, या आप ऐसे समझ लो कि जैसे पत्तियां हैं, जो बकरियां हैं अपनी वो तो पत्तियां खाती हैं। अब भाई बकरियों के पास इतनी तो पावर है नहीं कि बकरियां यहाँ से नीचे से उड़ के पेड़ों पे ऐसी चढ़ जाएं जैसी दिख रही हैं, इस टाइप से तो वो ना चढ़ पाए। अगर दो चार चढ़ जाए उन्हें छोड़ दो, जब मेजोरिटी तो न चढ़ पाए, तो फिर इसको क्या किया जाए, कोई कोई आना पड़ेगा। तो जो बकरी को चराने वाला है वो क्या करेगा कि इसकी पत्तियां जो है ब्रांचें को काट करके नीचे खिला देगा।
तो इस टाइप से ये पेड़ों को जो काट देते हैं इसे बोलते हैं लॉपिंग। अब लॉपिंग का अगर रिजल्ट देखें तो इसे देख लो कि ये एक अच्छा खासा पेड़ था, कुछ साल बाद उन्होंने इसे ऐसा किया और वैसे कंटिन्यू चलता रहा तो उन्होंने इसे ऐसे छोड़ दिया, तो ये मतलब पूरा का पूरा पेड़ बर्बाद हो गया। तो अब मुद्दा यह है कि आखिर ये लॉपिंग को जो है वो कैसे रोका जाए, प्रिवेंट कैसे किया जाए। तो प्रिवेंट करने, देखो क्योंकि ये ज़्यादातर जो करने वाले हैं वो ट्राइबल्स हैं और उनके फिर फॉरेस्ट राइट का अपना एक झंझना बचता है, तो वहाँ पर आप कुछ कर नहीं पाते हो। सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, कहीं ना कहीं ये ट्राइबल्स राइट के चक्कर में फिर झुकना पड़ता है। तो उसका एक, एक ही तरीका है कि लॉपिंग का डैमेज कब होगा। इनका सबसे पहला तो इफेक्ट ये देख लो कि अगर पूरा एक जो एरिया है वहाँ पर अच्छे पेड़, यानी कि जिनसे अच्छा न्यूट्रिशन है, जिनसे जिन्हें पत्तियाँ, जो बकरियाँ हैं वो ज़्यादा पत्तियाँ खाती हैं, वो मान के चलो यहाँ दस पेड़ है, दस ही पेड़ हैं तो लोग घूम फिर के इन्हीं को काटेंगे, तो लॉपिंग का डैमेज इन पर बहुत ज़्यादा होगा। अगर इसी एरिया में अपन हज़ार पेड़ लगा दें तो क्या होगा, ये दस को ना काट के हज़ार को काटेगा, तो जो हर पेड़ पे जो नेट इफेक्ट पड़ेगा लॉपिंग का प्रभाव वो थोड़ा कम होगा। तो एक तो यही काम करते हैं कि उस एरिया में जहाँ पर ये लॉपिंग का इफेक्ट है वहाँ पर प्लांटेशन बढ़ा देते हैं ऐसे पेड़ों की जो काफ़ी न्यूट्रिशियस हैं। इसके अलावा और क्या करेंगे, इन लोगों को समझा दिया जाता है कि देखो भाई इस पेड़ को आप इस साल काट लो, इस पे लॉपिंग कर लो, लेकिन अगले चार साल इस पेड़ से लॉपिंग नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि उस पेड़ को भी रीजनरेट करना है, ये लॉपिंग कंटिन्यू करते रहेंगे तो उससे फ्लावरिंग फ्रूटिंग नहीं बन पाती, तो उसकी अगली जनरेशन नहीं आ पाती है। तो इस टाइप से हम वहाँ पर चार साल की साइकिल में लेके चलते हैं, तो एरिया डिवाइड करके कर देते हैं। इसके अलावा और क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक काम करेंगे कि पेड़ का अगर डायमीटर तीस सेंटीमीटर से नीचे है तो उसमें लॉपिंग नहीं करनी है। इसके अलावा जिसकी आपको लॉपिंग करोगे, जैसे ये पेड़ है, इसका क्राउन है, तो बोला इस क्राउन के दो पार्ट ले लो, ऊपर का वन थर्ड, नीचे का वन थर्ड और ये नीचे का थर्ड। तो इनने बोला कि आप जो लॉपिंग करोगे वो नीचे की टू थर्ड में करोगे, ऊपर के वन थर्ड को टच नहीं करोगे, क्योंकि फोटोसिंथेसिस जो है वो पूरा इसी पे होता है। तो एक टाइप से इन्होंने एक तो ऊपर का एरिया फिक्स कर दिया, केवल आप लॉपिंग इसी में कर सकते हो। दूसरा, अगर पेड़ पतला है, कमजोर है, मतलब जो उसकी डायमीटर कम है, तो उसमें भी लॉपिंग करने से मना कर दिया। और दूसरा जिन पर हो रहे थे उन्हें भी चार साल की साइकिल में डाल दिया। इसके अलावा एक काम और किया, ये लोग क्या करते थे कि एक पेड़ से काटी कुछ लीव्स, बकरियों को वहाँ डाल दी, बकरियाँ खाने लगी, वो थोड़ा ख़त्म होने वाला होता है तब तक ये दूसरा भी काट के वहीं डाल देते हैं, क्योंकि मुफ्त का माल है तो काटते जाते हैं। तो बकरियाँ पहली वाला छोड़ करके दूसरे में लग जाती हैं। तो इस टाइप से जो लीव्स हैं वो बर्बाद होती हैं। तो इनसे ये बोला कि एक काम करोगे, आप पेड़ के नीचे नहीं खिलाओगे, आप यहाँ से खाओ, काटो और घर लेके जाओ। तो घर लेके जाएगा तो चौदह ब्रांच तो नहीं लेके जाएगा, वो एक या दो ही लेके जाएगा। तो इस टाइप से उसे स्टॉल फीडिंग मतलब घर पे खिलाने का बोला जाता है, जंगल से काट के ले जाओ लेकिन वहाँ खिलाना नहीं है। तो इस टाइप से प्रमोट करते हैं तो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। और रेमेडियल का वही है कि इस टाइप के जो प्लांट्स हैं उनको वहाँ उस एरिया में आपको प्रमोट करना ही पड़ता है, जिससे वो चीज़ों को इफेक्ट जो है वो कम किया जा सके। Protection against injuries by animals, जिसमें अपने वाइल्ड और डोमेस्टिक दोनों ही इंक्लूड है। अगर एनिमल्स की बात की जाए तो ये हमें जो सबसे बड़ा लॉस पहुंचाते हैं वो है अपना ग्रेजिंग और ब्राउजिंग का। तो यहाँ पर कई बार लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है कि आखिर ग्रेजिंग क्या है या ब्राउजिंग क्या है। तो आप इसे पहले तो ग्रेजिंग से सब समझते हैं। ये टर्म जो ड्राइव हुआ वो हुआ किससे? ग्रास से। ग्रास क्या होती है? ज़मीन पे नीचे। तो जो एनिमल्स इसे ग्रास को कंज्यूम करते हैं या नीचे की वेजिटेशन को कंज्यूम करते हैं, इन एनिमल्स को बोलते हैं ग्रेजर। और ये जो क्रिया है, जो एक्शन है, इसको बोलते हैं ग्रेजिंग। वहीं ब्राउजिंग जो है ये नीचे की ग्रास को नहीं खाते हैं, ये वो एनिमल्स हैं जो नीचे की ना खाकर प्लांट की जो अपर वाले पार्ट है इनको कंज्यूम करते हैं। तो इस टाइप के जो एनिमल्स हैं इन्हें बोलते हैं ब्राउजर, और जो एक्शन है इसे बोलते हैं ब्राउजिंग। तो ग्रेजिंग है जो नीचे की वेजिटेशन यानी कि ग्रासेस को खाते हैं, और ब्राउजिंग वो जो अपर वेजिटेशन को कंज्यूम करते हैं। और जैसे आप इंटरनेट चलाते हैं तो ब्राउजर है वो भी आपका एक टाइप से ब्राउजर जो है वो अपर अपर ऊपर ही ऊपर काम करता है। ग्रेजिंग के अलावा यहाँ पर जो आपको पढ़ना है इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये याद रखें, क्योंकि इससे पॉसिबिलिटी रहती है, खासकर जो ग्रेजिंग पैटर्न है या ग्रेजिंग रीजन है, इन सब चीज़ों पर क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो यहाँ याद रखना है कि पहला तो हमें ग्रेजिंग का मतलब क्या होता है कि ग्रेजिंग में जो एनिमल्स हैं वो क्या खा रहा है, नीचे की ग्रासेस। ग्रासेस में क्या होगी, जो भी लीव्स वगैरह होंगी और उनकी ट्विग्स वगैरह। और वैसे ही ब्राउजिंग की, तो एक तो हमें इसकी डेफिनेशन देख लेना होता है। दूसरा आता है टर्म ग्रेजिंग के टाइप्स। अब ग्रेजिंग कितने टाइप की हो सकती है? देखो अगर हम डोमेस्टिक की करें, देखो वाइल्ड का अपना अलग सिस्टम है, क्योंकि उनमें तो वाइल्ड में सब में एक ही टाइप की ग्रेजिंग हो या ब्राउजिंग हो एक ही टाइप की होगी। अगर हम अपने डोमेस्टिक की बात करें तो इनमें थोड़े टाइप्स हैं। जैसे एक है जो है माइग्रेटरी ग्रेजिंग। माइग्रेटरी कैसे है, जैसे आपने देखा होगा ये राजस्थान से हैं, काफ़ी लोग हैं जो अपने जो जानवर हैं जब यहाँ सूखा पड़ता है राजस्थान में तो एमपी की तरफ वो शिफ्ट होते हैं सीजनल।
और वो हाईवे के किनारे किनारे इधर आ जाते हैं और फिर जब सीजन फेवरेबल आता है तो वापस चले जाते हैं। सिमिलर ऐसे ही कॉन्सेप्ट चलता है जो अपने हिल्स हैं। अगर आप हिमाचल में देखेंगे या आप उत्तराखंड में देखेंगे तो उत्तराखंड में भी जो डीप हिमालय है तो ये जो ट्राइबल्स हैं वो वहाँ से मूव करते हैं शिवालिक की तरफ। कब? जब सर्दियाँ पड़ती हैं। सर्दियों में इधर बर्फ से ढक जाते हैं तो सर्दियों में ये नीचे आ जाते हैं और फिर जब गर्मियाँ पड़ी तो ये वापस ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। तो जब ये ऊपर या नीचे जाते हैं तो ये अपने कैटल्स को भी साथ में लेके जाते हैं और वो रास्ते में पूरा मूव सिस्टम जो चलता है उसमें वो ग्रेजिंग करते हुए जाते हैं। तो ये जो है इसे बोलते हैं हम माइग्रेटरी ग्रेजिंग, मतलब इसमें माइग्रेशन करते रहते हैं ये लोग और उसी में ग्रेजिंग करते रहते हैं। दूसरा है 24 hour grazing. 24 hour grazing migratory से कैसे डिफरेंट है? क्योंकि माइग्रेटरी में ये रोटेट कर रहे हैं, जगह इनके लिए एक नहीं होती है। 24 आवर में क्या करते हैं कि जो जंगल के पास के लोग हैं वो कुछ टाइम के लिए, मतलब पाँच पाँच या दस दिन के लिए अपने कैटल्स वगैरह को लेके गए जंगल में और उन्होंने एक स्पेसिफिक एरिया में कैटल को चराते रहे। सात आठ दिन बाद फिर वो वापस आ गए। तो इस टाइप का जो है वो ट्वेंटी फोर आवर का है। डे ग्रेजिंग का मतलब जो अक्सर होता है कि वो लोग सुबह सुबह नौ दस बजे पे अपने जानवरों को लेकर के गए जंगल में, दिन भर उन्हें जंगल में रखा और शाम होते होते उन्हें वापस घर लेके आए। तो ये है डे ग्रेजिंग। और जो चौथा होता है इसे बोलते हैं स्टाल फीडिंग, मतलब जानवरों को घर पे ही खिलाना, या इसी को बोलते हैं पिनिंग। ये जो पिनिंग टर्म है ये कई बार पूछा जा चुका है क्योंकि अक्सर ये थोड़ा अजीब सा लगता है। तो पिनिंग या स्टाल फीडिंग दोनों का एक ही सेंस होता है। तो चौथा जो ग्रेजिंग का टाइप है इसे बोलते हैं पिनिंग या स्टाल फीडिंग। अब अगर इसके अलावा आपसे ग्रेजिंग के पैटर्न की बात की जाए या ग्रेजिंग सिस्टम की बात की जाए तो देखो ग्रेजिंग के टाइप्स अलग हो गए, ये है सिस्टम या पैटर्न। तो इसमें वही थोड़ा अलग टाइप से, यानी कि जो क्लासिफिकेशन का जो व्यू है वो थोड़ा डिफरेंट होगा। इसमें पहला तो है कंटिन्यूअस ग्रेजिंग, जिसका मतलब है कि आपने किसी एरिया में जहाँ पर आप ग्रेजिंग करवा रहे हो उस पूरे एरिया में कंटिन्यूअस ग्रेजिंग होती ही रहती है, हमेशा उस एरिया में ग्रेजिंग एक्टिविटी चलती रहती है। दूसरा है यूनिटरी ग्रेजिंग, मीन्स आपने वो एरिया जो है वो ग्रेजिंग तो हो रही है वहाँ, भले वो कंटिन्यूअस हो या डिसकंटिन्यूअस, लेकिन उसमें जो ग्रेजिंग कर रहा है वो केवल एक ही टाइप के एनिमल्स कर रहा है, पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ एनिमल्स।
अब इसका नेगेटिव क्या होता है कि जैसे इस एरिया में केवल काउज कर रहे हैं तो इनकी कोई पर्टिकुलर चॉइस होगी, तो ये जो ग्रासेस को जिसे गाय ज़्यादा खाती है उसे तो ये अच्छी तरह से खा जाएंगे, लेकिन कुछ ऐसी वेजिटेशन जिसे गाय पसंद नहीं करती है वो वहाँ पर इफेक्टेड नहीं होगी, तो कुछ टाइम बाद वो वाली वेजिटेशन डोमिनेंट हो जाएगी। तो यूनिटरी के साथ ये थोड़ा इशू है। मिक्स में यही होता है कि जब दूसरे भी जानवर होते हैं तो हो सकता है एक ग्रास, एक ग्रास, एक टाइप की ग्रासेस को गाय ज़्यादा खाती है, दूसरे जो कटीली झाड़ियाँ उन्हें बकरियाँ ज़्यादा खाएंगी। तो इस टाइप से हर टाइप की वेजिटेशन खपती है, तो सभी का ही प्रॉपरली मेंटेन बना रहता है कंपोजिशन। तो दूसरी है मिक्स ग्रेजिंग। तीसरा यहाँ पर तीन हो चुके हैं। अब जो आते हैं ये इम्पोर्टेंट है, एक है डिफर्ड ग्रेजिंग और यह है रोटेशनल ग्रेजिंग। देखो अगर अपने पास कोई एरिया है, इस पूरे एरिया को अगर आप अपने ग्रेजिंग के लिए छोड़ दोगे तो क्या होगा, इस एरिया में अगर यहाँ की ग्रास होगी तो पूरे के पूरे जानवर जो है यहाँ पर कूद पड़ेंगे और यहाँ की ग्रास को बर्बाद कर देंगे, खा जाएंगे उसे, कुछ खाएंगे, कुछ उसे मतलब पैरों से कुचल देंगे, कुछ को तोड़ देंगे, तो इस टाइप से उसको बर्बाद कर देंगे। इसके बाद फिर जैसी थोड़ी बहुत यहाँ पर ग्रास उगी ये इधर शिफ्ट हो गए, जैसे ये थोड़ा बहुत रिकवर हो रही होगी इसे पूरा रिकवर नहीं होने देंगे और उसी टाइम पे फिर टूट पड़ेंगे। तो यहाँ पर जो ग्रासेस है, जब पूरा एरिया ओपन रहता है तो कहीं के भी पूरे एरिया में कहीं के भी ग्रासेस को अपने आप को रिकवर करने का टाइम नहीं मिलता है। इसका रिजल्ट होता है कि अगले पाँच छः साल बाद ये ग्रास का जो कवर है वो हट जाता है, तो सॉइल ओपन हो जाती है और सॉइल इरोजन के बाद ये ख़त्म हो जाता है। तो ये ग्रेजिंग के साथ इशू है। तो इसका क्या तरीका क्या है बचाने का, इस पूरे एरिया को चार पार्ट या पांच पार्ट में डिवाइडेड कर दो। जैसे अगर आपके पास साल भर में कराना है, आपके पास तीन तीन मंथ के तीन एरिया बना दो। अपने जानवरों को पहले एक ब्लॉक में रखोगे तीन मंथ, इन्हें खाने दोगे, इसके बाद इन्हें शिफ्ट कर दोगे दूसरे ब्लॉक में, या फिर ये ब्लॉक आप एक एक मंथ के भी कर सकते हो अपने हिसाब से। तो जब दूसरे ब्लॉक में कर दोगे तो क्या होगा, ये ब्लॉक अब बच गया, अब इसमें कोई इंटर नहीं करेगा, तो यहाँ की ग्रासेस को अपने आप को रिवाइव करने का टाइम मिलेगा। फिर जब इसमें एक मंथ रखोगे, इसके बाद उन्हें इस मंथ इसमें शिफ्ट कर दोगे, फिर इसके बाद इसमें शिफ्ट करोगे, तो यहाँ की वेजिटेशन को थ्री मंथ का ड्यूरेशन का पीरियड मिल गया अगर आप एक एक मंथ पे कर रहे हो। किसके लिए? इसे अपने आप को रिवाइव करने के लिए। तो जब इस पे पहुंचेगी वेजिटेशन, या अपनी जो एनिमल है, जब उन्हें आप उस ब्लॉक में वापस लेके जाओगे तो उन्हें ग्रास भी अच्छी मिलेगी और ग्रास नष्ट भी नहीं होगी, क्योंकि उसे पर्टिकुलर रिवाइव करने के लिए टाइम मिल रहा है। तो क्योंकि आपने अपने पूरे एरिया को छोटे-छोटे ब्लॉक में डिवाइड कर दिया और यहाँ पर उन्हें आप जो एरिया तो मूव कर नहीं सकते, तो यहाँ आपकी जो यहाँ पर जो आपकी कैटल्स हैं आप उन्हें रोटेट कर रहे हैं, इसलिए इसे बोलते हैं रोटेशनल ग्रेजिंग। अब यहाँ पर क्योंकि आपके पास चारों ब्लॉक हैं, आप चारों में उन्हें रोटेट कर रहे हैं। एक टर्म और होता है जिसका मतलब होता है डिफर्ड ग्रेजिंग। डिफर्ड का जो सेंस है वो होता है डिले। इसमें क्या किया, मान लो आपके साथ कुछ इशू हो गया कि आपका जो डी ब्लॉक है उसमें थोड़ा ज़्यादा इशू चल रहा है, या सपोज उसमें जो ग्रास है वो काफ़ी अच्छी है लेकिन उसका जो रीजनरेशन पीरियड चल रहा है तो आप कैटल को परमिट नहीं कर सकते हैं कि उस एरिया में जा कर के वो ग्रेजिंग करें। तो आपने उस सीजन के लिए ही इस पूरे एरिया को बंद कर दिया। सपोज ये एरिया पूरा सीजन के लिए सिक्स मंथ के लिए बंद है, तो आपका रोटेशन कैसा चलेगा, इसमें थे, इसके बाद इसमें आ गए, फिर इसके बाद ये वापस इसमें आ गए और फिर इसमें आए। तो मीन्स जो चलेगा आपका तीन ही ब्लॉक के बीच में आप रोटेट करते रहोगे, चौथा बिल्कुल सेव कर दिया। तो डिफर्ड का मतलब डिले, मतलब उस एरिया को बिल्कुल सेपरेट कर दिया, उसे डिले कर दिया। उसमें जो इसी साइकिल में मतलब one month, two month, three month बाद जो आ रहा था वो अब नहीं आएगा। थ्री यहाँ पर जाएगा, फिर फोर्थ आएगा, फिर फिफ्थ आएगा, तो अब ये सिक्स पे आएगा। इस पर अगर सिक्स पे भी छूट गया तो नाइन्थ पे आएगा। तो इस टाइप से आपने एक या दो साइकिल के लिए इसे डिले कर दिया, तो इसे बोलते हैं डिफर्ड ग्रेजिंग। तो आपसे जो क्वेश्चन आते हैं वो रोटेशनल ग्रेजिंग पे, अक्सर क्वेश्चन रोटेशनल ग्रेजिंग और ये डिफर्ड ग्रेजिंग पे आते हैं। अब यही होता है कि ग्रेजिंग जब एनिमल करते हैं तो इनसे हमें क्या लॉस होता है या क्या इशू क्या है इसके। तो एक तो यह है कि जैसे अपने पास कोई एरिया है और इसमें हंड्रेड टाइप की वेजिटेशन है, तो एनिमल को सभी तो पसंद नहीं होंगे। तो इंसान की तरह है, अगर आपको बफर सिस्टम होता है तो सभी चीज़ें नहीं खपती, जो कुछ लोगों को कुछ पसंद होता है, किसी को कुछ। तो जो एनिमल्स हैं उनमें भी वही है कि अगर आपने गाय को ले रखा है, केवल गाय है वहाँ पर या केवल भैंस है, तो किसी पर्टिकुलर जो ग्रास है जो बहुत अच्छी टेस्ट में होगी, जो पैलेटेबल बहुत अच्छी है। पैलेटेबल का मतलब खाद्य, खाने योग्य, तो काफ़ी अच्छी पैलेटेबल है, उसको ज़्यादा कंज्यूम कर जाएंगे और नॉन पैलेटेबल को नहीं खाएंगे। तो जो कटीले टाइप की हैं, जो नॉन पैलेटेबल है, जो अच्छी खाद्य नहीं है, जब वो नहीं खाएंगी, जब उनके डैमेज नहीं पहुंचेगा तो वो तो ग्रोथ करती रहेंगी। तो बाद में पता पड़ता है कि ग्रास के कंपेयर में वो तेज़ी से ग्रोथ कर रही है और पूरे एरिया में वही वही फैल गई। तो इसलिए इस टाइप का हमें मेंटेन करना होता है कि जो नॉन पैलेटेबल है वो कंट्रोल में रहे, वो उस एरिया में डोमिनेंट ना हो जाए। तो अगर आपने ग्रेजिंग को कंट्रोल नहीं किया तो ग्रेजिंग में अक्सर यही हो जाता है। दूसरा है रिट्रोग्रेसिव सक्सेशन। सक्सेशन में बताया था कि यूपी में जब आपने फॉरेस्ट जो है उसको रिड्यूस कर दिया ग्रासलैंड में, तो इस टाइप की चीज़ें बढ़ जाती हैं क्योंकि आप नई वेजिटेशन को ग्रोथ ही नहीं करने दे रहे तो पुराने पेड़ कब तक टिकेंगे? एक ना एक दिन पुराने पेड़ टपक जाएंगे, नए वेजिटेशन को उग नहीं पाई तो फॉरेस्ट चेंज हो गया ग्रासलैंड में। इसके अलावा <clears throat> जो अपनी कैटल्स हैं वो मैकेनिकल डैमेज पहुंचाएंगे, पेड़ों को कुछ खाएंगे, कुछ को तोड़ देंगे, किसी को कुचल देंगे, उनकी प्लांट की फिजियोलॉजी को डिस्टर्ब कर देते हैं। फ्लोरल कंपोजिशन वाला काफ़ी अच्छा पॉइंट है, ये तो बता ही दिया कि जो पैलेटेबल है उन्हें खा जाएंगे, अनपैलेटेबल वहाँ बचे रहेंगे। तो इस टाइप से जो कंपोजिशन है वो चेंज हो जाता है। कुछ जो रीजनरेशन के साथ इशू कर देते हैं, पेड़ों को तोड़ देंगे, जो सॉइल है उसको कूद देते हैं, तो सॉइल को कई बार लूज कर देते हैं, उसे ठोस बना देते हैं। और इसका रिजल्ट है कि जब ग्रास कवर हट जाएगा तो वहाँ पर रन ऑफ जो है यानी कि सॉइल इरोजन है उसके चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये तो रहा डैमेजेस के, यानी कि ग्रासेस या ग्रेजिंग जो थी उसके डैमेजेस के कॉजेज। अब बात आती है कि इनको रोका कैसे जाए। तो रोकने का एक तरीका अपने पास यही है कि आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आपका जो एरिया है वो कितने एनिमल्स के लिए सुटेबल है, यानी कि आपके एरिया की कैरिंग कैपेसिटी कितनी है। अगर आपकी एरिया की कैपेसिटी अगर टेन एनिमल को केयर करने की है, मतलब उसमें अगर उस एरिया में टेन एनिमल को छोड़ दिया जाए तो वो आराम से खाएंगे, इसके बाद भी उस एरिया की प्रोडक्टिविटी पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, मतलब सस्टेनेबल बने रहेंगे। तो उसे बोलते हैं उसकी केयरिंग ग्रेजिंग कैपेसिटी या कैरिंग कैपेसिटी, कैरी कैरी करना, कितने को वो कैरी कर सकता है। तो सबसे पहले तो आप उसको कैरिंग कैपेसिटी देखोगे, एक बार कैरिंग कैपेसिटी निकल आई तो इसके बाद आप प्रमोट करोगे मिक्स ग्रेजिंग या रोटेशनल ग्रेजिंग, जिस वजह से वो एरिया बचा रहे। दूसरा क्या कर सकते हो कि आप वहाँ पर आसपास प्रोटीन बैंक को डेवलप करो, जिससे प्रेशर जो एरिया है उन पर थोड़ा कम हो। और क्या कर सकते हो, स्टॉल फीडिंग को प्रमोट करो, लोगों से बोलो कि भाई वहाँ से घास काट के लेके आओ और घर पे खिलाओ, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो काट के आएगा तो वो बर्बाद नहीं करेगा। इसके साथ अलावा इसके साथ साथ कर सकते हैं हम फूडर बैंक की शुरुआत। बहुत सारे जो यूपी के या उत्तराखंड के एरिया है वहाँ पर ये फूडर बैंक है, चारा बैंक। तो इस टाइप की जो है जब पूरा चारा वहाँ इकट्ठा कर दिया जाता है और लोग ज़रूरत के हिसाब से खरीद सकते हैं। तो इस टाइप की जो बैंक है अगर वो अवेलेबल करा दोगे तो लोग कहीं ना कहीं वहाँ से भी कंपनसेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर अपने लिए जो मतलब का था वो जो कॉन्सेप्ट था वो था कैरिंग कैपेसिटी का, ये पता होना चाहिए आपको, इससे काम हो जाता है। अब जो कैरिंग कैपेसिटी को मेजर करते हैं उसे कैटल यूनिट के रूप में करते हैं। अब ऐसा क्यों होता है कि कैटल यूनिट में क्यों करते हैं, क्योंकि जो रेंज लैंड है, रेंज लैंड एक सब्जेक्ट है पूरा, तो क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज में जो कैटल है, बड़ी बड़ी जो डेयरी फार्म है, उनमें ज़्यादातर काउज हैं, गाय हैं, और उनने जो अपने ग्रास लैंड बड़े छोड़ रखे हैं उनमें पूरी गायों को छोड़ रखा है, वो खाती हैं और उसी के हिसाब से वो कैरिंग कैपेसिटी निकालते हैं। जैसे न्यूजीलैंड में चले जाओ तो क्योंकि वो ग्रास जो मैन एनिमल ही उनका कैटल है, तो वो जो मेजर करेंगे तो काऊ के हिसाब से करेंगे, इसलिए यहाँ पर आपको लिखा हुआ है कैटल यूनिट या काऊ यूनिट। अब यहाँ पर एक टर्म है रेंज लैंड मैनेजमेंट। इसे बताने के पीछे ये है क्योंकि वैसे बेसिकली तो ये पूरा सब्जेक्ट है, लेकिन इसके बेसिक टर्म समझ लो, यहाँ से अपना एक क्वेश्चन तो पक्का बनता ही बनता है। तो इस पे जितने स्टार लगाना चाहो इस ब्लॉक पे लगा लेना अपने नोट्स में। पहले तो आपको समझना होगा कि ये रेंज लैंड होता क्या है। देखो पुराने ज़माने में या अब आजकल भी जो यूरोप है या यूरोप के लोग जहाँ भी गए हैं तो ये लोग कैटल को तो रखते हैं, कैटल मतलब कैटल में गाय वगैरह भी है और बफेलो वगैरह भी है। तो ये कैटल वगैरह यानी कि डेयरी फार्मिंग तो करते हैं, लेकिन अपनी तरह हर जानवर को बांध के नहीं रखना चाहते, थोड़ा आलसी टाइप के। तो इनने क्या किया, इनके पास बड़ा सा एरिया है, जैसे ऑस्ट्रेलिया वालों के बड़े बड़े खेत हैं, तो ऐसे इनने बड़े बड़े से एरिया बना दिए और उनके चारों तरफ बना दी बाउंड्री और अपने जो कैटल्स हैं उनको उसके अंडर छोड़ दिया। तब ये यहाँ घूमते रहेंगे, खाते रहेंगे, पीते रहेंगे और फिर शाम को उन्हें सबको इकट्ठा खदेड़ के लेके आए, मिल्क निकाला और फिर वापस छोड़ दिया। तो यहाँ पर जो कर रहे हैं वो इसी टाइप से डेयरी फार्मिंग होती है इनकी। तो ये जो ग्रासलैंड है, अब यहाँ पर क्योंकि इस एरिया में एनिमल खा रहे हैं तो ये इस एरिया की ग्रासेस को मैनेज करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो ग्रासलैंड को जो मैनेज करने के लिए जो सब्जेक्ट स्टार्ट किया गया उसे बोलते हैं रेंज लैंड मैनेजमेंट। और ये रेंज लैंड मतलब ये एक टाइप से ग्रासलैंड के लिए ही टर्म यूज कर रहे हैं। तो कई बार क्वेश्चन जो है इस टाइप का आया है कि जो एमपीपीएससी में आया है दो तीन बार, दो तीन क्वेश्चन आए हैं कि मीन्स उनका क्वेश्चन जो है वो था ग्रास से, लेकिन बहुत सारे लोगों को उस ऑप्शन में ग्रासेस टर्म नहीं मिला, वहाँ रेंज लैंड लिखा था। तो अगर आपको नहीं पता कि ग्रास लैंड या रेंज लैंड ऑलमोस्ट एक ही सिक्के के दो पहलू है, तो आपका आंसर आ जाता है। इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में लगभग टोटल जियोग्राफिकल एरिया का चार परसेंट एरिया है जो रेंज लैंड के अंडर आता है, यानी कि अपने टोटल जियोग्राफिकल एरिया का लगभग चार परसेंट एरिया है जिसमें ग्रासेस हैं। अब बात आती है कि इंडिया में ग्रेजिंग रीजन कितने हैं, डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है। इंडिया में सात ग्रेजिंग रीजन है। दूसरा ग्रेजिंग सिस्टम की बात की जाए तो अपन पहले ही पढ़ चुके हैं कि फ्री ट्वेंटी फोर है, माइग्रेटरी है, तो इस टाइप के ग्रेजिंग सिस्टम और ग्रेजिंग के टाइप पढ़ चुके हैं अपन वहाँ। अब आता है अपने यहाँ ग्रासलैंड का, ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है कि इंडिया में जो ग्रासलैंड है जो चार परसेंट है, इनका क्लासिफिकेशन किया गया है। ग्रासलैंड के लिए आपको पता है कि जो ग्रासलैंड एंड फॉडर रिसर्च कहाँ है, झांसी में है इंस्टीट्यूट जो है।
अब ये इंडिया में कितने टाइप के ग्रासलैंड है, इसके लिए बहुत सारे टाइप के चलते रहे। इनमें दो लोग हैं जिनके रिसर्च वर्क को सेपरेट किया गया है। इसमें एक है दिवंगाव एंड शंकर नारायण, दूसरे में यही बंदा दोबारा से कूद गया और इसके साथ आया है वेंकट रमन, दोनों साउथ के हैं। तो जब ये शंकर नारायण यानी कि भगवान शंकर के साथ आए तब तो इन्होंने बोले कि पांच टाइप के हैं। बाद में ये जो वेंकट रमन के साथ आए तो इन्होंने बोल दिया कि देश में आठ टाइप के ग्रासलैंड है। अब अपन को इनके कौन कौन से टाइप के हैं, साइमा डाइकैन्थियम टाइप, सेंचुरा सिलेरिया टाइप, इस टाइप की चीज़ों में फंसना नहीं है, वो अपने काम के नहीं है। लेकिन जो आईसीआर वाले हैं उन्हें इनके टाइप पढ़ने पड़ेंगे। जो आठ है उनमें खासकर जो साइमा डाइकेंथियम टाइप है पहला जो है उसे रट्टा मार लें कि वो किसमें सैंडी सॉइल वगैरह में हो रहा है, उसे देख लें। यहाँ पर ये याद रखना है हमें कि ये जो दिवंगा और शंकर नारायण है इन्होंने ग्रासलैंड जो है वो पांच टाइप के बताए हैं। तो ये जो पांच है वो अपने काम का है, इस पे क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं आईसीआर में। इसके अलावा हमें याद रखना होता है कि जो ग्रासेस हैं उनकी फैमिली और उनका साइंटिफिक नेम। तो वैसे तो बहुत सारे ग्रासेस हैं, यहाँ पर आपको जो पांच ग्रासेस वो वही हैं जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, इनमें कोई भी नहीं छूटना चाहिए। इनमें सबसे पहली तो आती है बरसीन। आपने अगर गांव से हैं आप तो आपने देखा होगा कि बरसीन का जो प्लांट होता है उसमें तीन पत्तियां ऐसी होती हैं। तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो वही है ट्राइफोलियम, क्योंकि ये इजिप्ट से आया है, वहीं का नेटिव है, तो इसे बोलते हैं अलेक्जेंड्रियम। अलेक्जेंड्रिया इजिप्ट की एक पुरानी सिटी थी। तो ट्राइफोलियम अलेक्जेंड्रियम ये बरसीन का साइंटिफिक नेम है और फैमिली इसकी क्या लेग्यूम है, ग्रास नहीं है। बरसीन है वो ग्रास नहीं है। ग्रास जो होती है, घास जो होती है, उसकी फैमिली होती है पोएसी, यानी कि ग्रेमनी। इसका पुराना नाम है ग्रेमनी। तो ये ग्रेमनी की नहीं है, ये लेग्यूमिनेसी की है या फैबेसी, एक ही बात है दोनों। दूसरा होता है अल्फा अल्फा या ल्यूसन। ल्यूसन भी काफी लगाई जाती है खासकर ग्रीन मैन्योर के लिए। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है मेडिकागो सटाइवा, ये भी लेग्यूम है। ये दोनों कई बार पूछा जा चुके हैं, मतलब एग्रीकल्चर में भी और Forestry में अक्सर पॉसिबिलिटी रहती है कि ये पूछ लिए जाएं दोनों। अल्फा अल्फा इसलिए भी फेमस है क्योंकि अल्फा अल्फा से एक होम्योपैथिक मेडिसिन बनती है जो जिसका नाम ही है अल्फा अल्फा। तीसरा जो है वो है दीनानाथ ग्रास, इसको भी काफी आया है, पेनिसिटम पेनिसिलेटम, ये ग्रामिनी की है। इसके अलावा जो ये जो है बफेलो ग्रास और नेपियर ग्रास, ये काफी पूछी। इसमें एक है एलिफेंट ग्रास, ये यहाँ अपने यहाँ इंडिया में काफी उगती है। इसके साथ इशू क्या है, ये ग्रास की हाइट बहुत ज्यादा है, इतनी ज्यादा हाइट होती है कि अगर आप एलिफेंट के ऊपर भी बैठे हो तब भी आप इस ग्रास में छुप जाओगे।
तो ये जो है पेनिसेटम परप्यूरिया, ये है एलिफेंट ग्रास और बफेलो ग्रास या पैराग्रास है ब्रचेरिया म्यूटिका। तो ये जो पांचों ग्रास है इनके साइंटिफिक नेम और इनकी फैमिली ये आप इम्पोर्टेंट लिख लो, ये तो आपको रट्टा मारने ही मारने हैं। इसके अलावा इंजूरियस में हम बेसिक तो पढ़ चुके हैं, जिनमें सबसे पहला तो अपना ग्रेजिंग वाला था। इसके अलावा कुछ और डैमेज हैं जो मैकेनिकल डैमेज हैं जो अपने वाइल्ड एनिमल पहुंचा देते हैं, जिसमें अपने डियर या एंटीलोप है, तो ये क्या है कि पत्तियाँ पत्तियाँ खा चली जाती हैं। वाइल्ड पिग है, ये इसके साथ दिक्कत ये है कि ये जो जड़ें हैं उन्हें उखाड़ देता है, जड़ों को खा जाता है, पेड़ों को उखाड़ के, खासकर जो नई सीडलिंग है उसे बहुत ज़्यादा डैमेज करता है। अगर एलिफेंट की बात की जाए तो ये एक तो मैकेनिकल डैमेज बहुत पहुंचाता है पेड़ों को। इसके साथ जो बम्बू है, बम्बू फॉरेस्ट में ये बम्बू को काफ़ी केला, केला अगर मिल जाए आपको तो, तो फिर भगवान ही मालिक है। बियर के साथ देख लिया जाए, ये जो अपने हिली रीजन है ये क्या है, रगड़ रगड़ के चला जाता है, तो ये पूरा एरिया को साफ कर देता है अपने नाखून से। अगर ये प्लांट है इसकी ये बार्क चली गई तो क्योंकि जो एक ट्री जो है, अगर आपने थोड़ा बहुत बॉटनी पढ़ी होगी तो ट्री से जो फूड है वो फ्लोएम के थ्रू नीचे आता है और फ्लोएम होता है आउटर बार्क में। अगर ये फूड ही यानी कि बार्क चली गई तो फूड अगर नहीं आ पाएगा तो इसका क्या है कि रूट कुछ टाइम बाद डेथ कर जाएंगी और रूट डेथ कर गई मतलब प्लांट को पानी नहीं मिलेगा तो प्लांट सूख गया, तो इस टाइप से प्लांट की डेथ हो जाती है। तो ये बियर वगैरह डी बार्किंग कर देता है। डी बार्किंग में परक्यूपाइन का भी काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है, ये भी बिल्कुल पूरा पूरा बार्क को निकाल के फेंक देता है। अब यहाँ पर अपना फॉरेस्ट पैथोलॉजी जो अपना Forest Protection था वो अपना ख़त्म हो चुका है। अब अपन देखेंगे फॉरेस्ट एंटोमोलॉजी और इसके बाद आएगा फॉरेस्ट पैथोलॉजी। तो अपना जो Forest Protection वाला पार्ट है ये आपके संडे के टेस्ट में आ जाएगा।